Hello everyone, welcome to app study I current affairs. आज मैं the most important and expected one thousand current affair का पहला सेट लेकर आया हूँ। ये पूरे पाँच सेट में आएगा। इस Current Affairs की ये खासियत है कि इसमें आपको क्वेश्चंस के साथ साथ आंसर के कीवर्ड्स देखने को भी मिलेंगे, जो कि एग्ज़ाम के वक्त क्वेश्चन आने पर आपको तुरंत याद आ जाएगा। बहुत ही साफ साफ वर्ड्स में और देखते ही याद होने योग्य क्वेश्चन आंसर को बनाया गया है, जो कि ईज़िली आपको याद हो जाएंगे। तो इस वीडियो को पूरा लास्ट पार्ट तक देखें और फिर इसके बाद आपको कहीं से भी कुछ और पढ़ने की ज़रूरत नहीं होगी। किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के Current Affairs के क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए ये वन थाउजेंड का सेट मोर देन एनफ है। और हाँ, एक और बात, ये मेरी पहली वीडियो है तो आशा है कि आपको पसंद आएगी। इस चैनल पर अब आने वाले दिनों में Current Affairs के जितने भी टॉपिक्स होंगे एग्ज़ाम रिलेवेंट, वो सभी आपको देखने को मिल जाएंगे। तो इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा लीजिएगा। तो ठीक है, चलते हैं फिर क्वेश्चंस पर। हमारा पहला क्वेश्चन है, what is the name of the first science film in Sanskrit language in the history of cinema. सवाल ये कह रहा है कि भारत का पहला कौन सा साइंस फिल्म है जिस, जिसको संस्कृत लैंग्वेज में बनाया गया है। तो ये है यानम। अब ये क्या है? ये एक डॉक्यूमेंट्री है, हमारा जो इंडिया मार्स ऑर्बिट मिशन जो था उसके ऊपर बनाया गया। ये 44 मिनट्स का एक डॉक्यूमेंट्री मूवी है। तो खैर, आपको बस इतना ही याद रखना है कि ये संस्कृत लैंग्वेज में बनाया गया है। अभी हाल में ही डब्ल्यू एच ओ ने मंकी पॉक्स डिजीज़ का नाम चेंज कर दिया गया है। तो ये नाम क्या रखा है? तो ये नाम है एमपॉक्स वायरस। डब्ल्यू एच ओ के जो डायरेक्टर जनरल है उनका नाम है डॉक्टर टेड्रोस एधनोम, और डब्ल्यू एच ओ का जो हेडक्वार्टर है वो है जिनेवा, स्विट्ज़रलैंड में। First country in the world to ban the purchase of cigarette for further generation. सवाल है कि ऐसा कौन सा देश बना है जो सिगरेट के ख़रीद पर बैन लगा दिया है। इस देश के गवर्नमेंट का ये कहना है कि जो उनके फ्यूचर जनरेशन होंगे वो सिगरेट परचेज़ नहीं करेंगे अब।
तो इसका आंसर है न्यूजीलैंड। न्यूजीलैंड की गवर्नमेंट ने ऐसा इनिशिएटिव लिया है। न्यूजीलैंड की जो कैपिटल है उसका नाम है वेलिंगटन और उसकी जो करेंसी है वो है डॉलर। जकिंडा आर्डन जो है वो न्यूजीलैंड की प्राइम मिनिस्टर है। फेमस टीवी एक्टर है देव जोशी, इनको डियर मून प्रोजेक्ट के लिए चुना गया है। ये डियर मून प्रोजेक्ट क्या है? ये प्रोजेक्ट है lunar tourism mission. International tennis federation world championship अभी हुआ था हाल में ही, तो उसके विनर कौन कौन है? तो मेंस कैटेगरी की बात करें तो उसमें जो विनर है वो राफेल नडाल है। राफेल नडाल हमारे स्पेन के खिलाड़ी है और जो वुमेन है वो ईगा स्वातिक है, ये हमारी पोलैंड की खिलाड़ी है। इंटरनेशनल टेबल टेनिस फेडरेशन का जो हेडक्वार्टर है वो लंदन यूके में है। First private space vehicle launch pad setup किया गया है, कहाँ हुआ है ये? ये हुआ है सतीश धवन स्पेस सेंटर जो श्रीहरिकोटा में है। और किस कंपनी के द्वारा किया गया है ये? ये इस कंपनी का नाम है अग्निकुल कॉस्मॉस। तो फर्स्ट प्राइवेट स्पेस व्हीकल के बारे में पूछा जाए तो आपको बस ये दो चीज़ याद रखने हैं। भारत का global aviation safety index rank में रैंकिंग अभी हुआ था ग्लोबल सेफ्टी एविएशन इंडेक्स का, उसमें क्या रैंक है? तो भारत ने फोर्टी एट पायदान पे रहा है और पहला जो है वो सिंगापुर है। इस रैंकिंग के हिसाब से ये जा, ये बताया जाता है कि हमारा जो एविएशन सेफ्टी है वो किस लेवल पर है। और नंबर वन पे सिंगापुर रहा है। सिंगापुर का जो करेंसी है वो डॉलर है और जो प्राइम मिनिस्टर है सिंगापुर के वो ली सिंह लोंग है। Who has become the CEO of Food Safety and Standard Authority of India? Food Safety and Standard Authority of India के नए सीईओ कौन बने हैं? उनका नाम है जी Kamla Vardhan Rao. Food Safety and Standard Authority of India का जो हेडक्वार्टर है वो नई दिल्ली में है। Who has become the CEO of Indian Railway Board? Indian Railway Board के नए सीईओ कौन बने हैं? ये है हमारे अनिल कुमार लोहती।
Who has become the highest paid women athlete 2022 according to Forbes? Forbes के अनुसार से जो हाईएस्ट पेड वुमेन एथलीट है 2022 की, वो कौन रही है? तो इसका आंसर होगा नाओमी ओसाका। कहाँ की है ये? ये जापान की है। जापान का जो कैपिटल है उसका नाम क्या है? टोक्यो। और वहाँ की जो मुद्रा है वो येन है। जापान की prime minister Fumio Kishida. The most written about track and field athlete of the year 2022 ये हमारे कौन है? ये हमारी जेवलिन थ्रोवर है Neeraj Chopra. The most written about track Neeraj Chopra. Asia's first drone delivery hub for healthy ecosystem launch by which Indian state? Asia का पहला ड्रोन डिलीवरी हब जो हेल्थ इकोसिस्टम के लिए काम करेगा, इसको किस राज्य ने लॉन्च किया है? तो वो है हमारे, हमारा राज्य मेघालय। मेघालय का जो कैपिटल है उसका नाम शिलोंग है। कॉन्ग्रेट शर्मा यहाँ के चीफ मिनिस्टर है, बी डी मिश्रा यहाँ के गवर्नर। प्राइम मिनिस्टर कौशल को काम कार्यक्रम का भी नाम चेंज कर दिया गया है। तो इसका नाम क्या रखा गया है? इसका नाम बदलकर प्राइम मिनिस्टर विरासत का संवर्धन रखा गया है। Who has become the eighteenth CM of Gujarat? Bhupendra Patel. Eighteenth CM of Gujarat जो बने हैं वो हमारे भूपेंद्र पटेल बने हैं और गुजरात के जो गवर्नर है उनका नाम आचार्य देवव्रत है। According to World Bank report, India became the first country in the world to get remittance of. World Bank report के अनुसार भारत जो है वो पहला देश, पहला देश बन गया है पूरी दुनिया में जिसमें रेमिटेंस जिससे सबसे ज़्यादा मिला है। तो ये कितना है? हंड्रेड बिलियन डॉलर्स। एक्चुअली होता क्या है, रेमिटेंस मतलब जो हमारे जो देश के नागरिक हैं जो बाहर जाके रहते हैं, जो बाहर जाके कमाते हैं और फिर वो अपना पैसा हमारे देश को भेजते हैं, तो इसे कहते हैं रेमिटेंस। जो हमें मतलब बाहर के देश में रह के हमारे लोग जो रहते हैं और जो हमारे पैसा जो वापस भेजते हैं हमारे देश को, तो उसमें हमारा जो देश है वो फर्स्ट है, फर्स्ट रैंक पर है। और कितना है? तकरीबन 100 बिलियन डॉलर्स के अराउंड। वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ है? वाशिंगटन डीसी में। उसके जो प्रेसिडेंट है वो डेविड मालपास है। नेशनल मैथमेटिक्स डे 22 दिसंबर को सेलिब्रेट हम लोगों ने किया था। किसके बर्थ एनिवर्सरी पे किया जाता है? तो एस रामानुजन ग्रेट मैथमेटिशियन है, थे, उनके बर्थ एनिवर्सरी पे ये हम सेलिब्रेट करते हैं नेशनल मैथमेटिक्स डे। अभी अभी डब्ल्यू एच ओ के न्यू चीफ साइंटिस्ट बनाए गए हैं, तो उनका नाम है डॉक्टर जमीरी फ्रार। डब्ल्यू एच ओ के जो प्रेसिडेंट है उनका नाम है डॉक्टर टेड्रस अडनोम और हेडक्वार्टर है जनेवा स्विट्ज़रलैंड में। ये ऐसे हमें हमेशा ऐसे ही याद रखना है कि new chief scientist of W H O doctor Jeremy Farrar, बस यही कीवर्ड है जो आपको ध्यान में रखने हैं। New chief scientist doctor Jeremy Farrar of W H O. Which government project has been included in the UN in the world's top 10 initiative? United Nation के वर्ल्ड टॉप 10 इनिशिएटिव में किस इंडिजिनस प्रोजेक्ट को जगह मिली है? तो वो है नमामि गंगे। इसको हमारे प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी जी ने 2014 में शुरू किया था। इसकी ऑब्जेक्टिव यही है कि जितने भी पॉल्यूशन है वो उसे रोका जा सके, हमारे गंगा गंगा को पॉल्यूशन से बचाया जा सके, कंजर्व किया जा सके और रिवर गंगा का रिजोनेशन किया जा सके। इसे, इसे ही अभी अभी यूएन वर्ल्ड टॉप 10 इनिशिएटिव में जगह मिली है। अभी हाल में ही आर्टिफिशियल हार्ट लॉन्च किया गया था, तो किस आईआईटी के द्वारा ये की गई थी? ये है आईआईटी कानपुर। आईआईटी कानपुर के द्वारा ये आर्टिफिशियल हार्ट को लॉन्च किया गया था। रीज़न था to develop to deal with acute cardiac problem. जो भी हृदय समस्या है, हृदय रोग जो भी है, उसके साथ कोप अप कर सके, उसको डील किया जा सके, इसलिए हार्ट, आर्टिफिशियल हार्ट का लॉन्च किया गया।
Who has become the new chairman chairperson of the National Statistics Commission? National Statistics Commission के न्यू चेयरमैन किसे बनाया गया? तो ये है हमारे Rajeev Lakshman. National Statistics Commission का जो हेडक्वार्टर है वो नई दिल्ली में है। पेरू के पहली फीमेल प्रेसिडेंट किसे बनाया किसे बनाया गया है? तो इनका नाम है दीना बलुअर्ते। दीना बलुअर्ते। जो पेरू का जो कैपिटल है उसका नाम लीमा है और यहाँ की जो करेंसी है वो है सोल। India's first debt collection innovation hub कहाँ बनाया गया है, किसे बनाया गया है? ये है स्पोक्टो। स्पोक्टो कंपनी है, इन्होंने इंडिया का पहला डेप्ट कलेक्शन इनोवेशन हब बनाया गया है। स्पोक्टो के जो सीईओ है उनका नाम है सुमित श्रीवास्तव। अभी भी ग्लोबल टेक्नोलॉजी समिट 2020 हुआ था, तो किस शहर में ये हुआ है? ये हुआ है हमारे नई दिल्ली में। इस प्रोजेक्ट एक समिट का थीम क्या था? इसका थीम था geopolitics of technology. Geopolitics of technology. अपना जलवायु परिवर्तन मिशन ये हमारे किस राज्य की देन है, किस राज्य ने इसे शुरू किया है? तो ये हमारा तमिलनाडु राज्य का दिया हुआ है, अपना जलवायु परिवर्तन मिशन। तमिलनाडु के जो चीफ मिनिस्टर है वो है एम के स्टालिन और उनका वहाँ के जो गवर्नर है उनका नाम है R N Ravi. R N Ravi. India's rank in Hurun's global 500 list 2020। Bharat का किस क्या रैंक है हुरून ग्लोबल 500 लिस्ट में? तो भारत है फिफ्थ पे। तो टॉप कौन किया है? टॉप में है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। रक्से करपो को अभी हाल में ही जीआई टैग दिया गया है, किस स्टेट का दिया गया है ये? तो ये है लद्दाख। लद्दाख स्टेट का जो जीआई टैग है, लद्दाख स्टेट को दिया गया है ये रक्षे करपो का जीआई टैग। गवर्नर यहाँ के हैं आर के माथुर। और लद्दाख के बारे में एक बात और जान लीजिए, यहाँ पे भारत का पहला डार्क स्काई सेंचुरी भी है। India's first dark sky sanctuary is in Ladakh.
United nation biodiversity conference अभी हुआ था, तो किस किस कंट्री ने इसे होस्ट किया था? होस्टिंग कंट्री थी Canada. Canada. Bombay stock exchange के नए एमडी और सीईओ बनाए गए, तो क्या नाम है इनका? इनका नाम है सुंदरमन राजा रामामूर्ति। सुंदररमन रामामूर्ति। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का जो हेडक्वार्टर है वो है बम्बई में। अभी हाल में ही कौन सा हमारा देश का जो कंपनी है वो ऑफिशियल पार्टनर बन गया है federation of international hockey men's world cup 2023 के लिए। तो हमारा जो कंपनी है, हमारा देश का कंपनी है टाटा स्टील, इन्होंने federation of international hockey men's world cup 2023 के लिए अपनी, अपना हाथ बढ़ाया है। इंडिया इसे होस्ट करने वाला है और फेडरेशन ऑफ इंटरनेशनल हॉकी के जो चेयरमैन है उनका नाम है तैयब इकराम। तैयब इकराम। अभी एक रैंक निकाली गई थी जिसमें कि ये पता लगा जा सके कि साइंटिफिक पेपर में पेपर को पब्लिश करने के लिए इंडिया की क्या रैंक है। तो इंडिया की रैंक है थर्ड और फर्स्ट में कौन आता है? फर्स्ट में आता है China. Ninth edition of pro kabaddi league 2022 का खिताब किसने जीता है? तो इसके आंसर है जयपुर पिंक पैंथर। और ये हुआ कहाँ था? ये हुआ था मुंबई में। मुंबई। सेवेंटी सेवेंथ चेस मास्टर कौन बने हमारे? सेवेंटी सेवेंथ चेस मास्टर बने हैं Aditya Mittal. Aditya Mittal. District at 100 प्रशासन गांव की ओर 2020 लॉन्च बाय, ये कह रहे हैं कि डिस्ट्रिक्ट एट 100 प्रशासन गांव की ओर को किस मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया है? तो ये है हमारे earth science minister Jitendra Singh. Jitendra Singh जो हमारे अर्थ साइंस मिनिस्टर हैं उन्होंने ये लॉन्च किया है डिस्ट्रिक्ट एट 100 प्रशासन गांव की ओर।
हिमाचल प्रदेश के फिफ्टींथ चीफ मिनिस्टर कौन बने हैं? तो ये बने हैं हमारे सुखविंदर सिंह सुक्खू। और यहाँ के जो गवर्नर हैं उनका नाम है आर वी आर्लेकर। हिमाचल प्रदेश को में पहली बार फर्स्ट डिप्टी सीएम बनाए गए हैं, तो किन्हें बनाया गया है ये? तो ये बनाया गया है मुकेश अग्निहोत्री को। मुकेश अग्निहोत्री बने हैं हिमाचल प्रदेश के first deputy chief minister. India received its thirty sixth and the last Rafale aircraft from which country? Bharat अपना छत्तीसवां और आखिरी रफाल एयरक्राफ्ट हासिल किया है, तो किस कंट्री के द्वारा ये लिया गया है? तो ये कंट्री है फ्रांस। फ्रांस से यही डील हुई थी कि भारत छत्तीस रफाल एयरक्राफ्ट को फ्रांस से खरीदेगा और ये लास्ट एयरक्राफ्ट डिलीवर्ड हो चुका है। फ्रांस का कैपिटल है वो पेरिस, उसकी करेंसी है यूरो। ये हमेशा याद रखिए, ये थर्टी सिक्स्थ है और ये लास्ट है। World AIDS Day observe on first December. और इस बार एड्स डे का थीम क्या था? ये थीम था इक्वलाइज। इक्वलाइज। फिजी के न्यू प्राइम मिनिस्टर किसे बनाया गया है? Who has become the new prime minister of Fiji? तो इनका नाम है सितवेनी राबुका। सितवेनी राबुका। और फिजी की जो कैपिटल है वो है सुवा, और फिजी की जो करेंसी है वो है dollar. Table tennis federation of India T T F I की पहली महिला प्रेसिडेंट बनी है, तो कौन है ये? तो इनका नाम है मेघना अहलावत। मेघना अहलावत। और table tennis federation of India का जो हेडक्वार्टर है वो है हमारी देश की राजधानी नई दिल्ली में। नई दिल्ली। पहली बार air force exercise Veer Guardian 23 exercise किया गया, एक्सरसाइज किया गया between India and which other country? तो ये है वीर गार्जियन 23, ये पहली बार किया गया, ये हमारे जापान के साथ हुआ है और ये first ever air force exercise है जो हम जापान के साथ किए हैं।
Which state's tandoor red gram got its GI tag recently? Tandoor red gram एक तूर दाल की ही प्रजाति है, तो उसे जीआई टैग मिला है अभी। किस राज्य का है ये? ये है तेलंगाना का। तेलंगाना के राज्य को मिला है ये तंदूर रेड ग्राम, वहाँ की स्पेशलिटी है। और तेलंगाना के जो चीफ मिनिस्टर है उनका नाम के चंद्रशेखर राव, और तेलंगाना के जो गवर्नर है उनका नाम है तमिलसाई सौंदरराजन। ये जीआई टैग बहुत ही ज़्यादा रिसेंटली अभी बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहा। Powerless heating system has been launch by which IIT? तो आईआईटी बॉम्बे ने इसे लॉन्च किया है। और अभी अभी हमने ये चीज़ पढ़ा था कि आईआईटी कानपुर जो है वो आर्टिफिशियल हार्ट को लॉन्च किया था ताकि जो भी कार्डियक इश्यूज़ है उसे कोप किया जा सके। Which country won the title of Women's FIH Hockey Nation Cup 2022 by defeating Spain? Spain को हरा के कौन सा ऐसा कंट्री है जिन्होंने women's FIH hockey nation cup 2022 का खिताब जीता है? तो ये है हमारा देश भारत। और स्पेन का, स्पेन की बात कर रहे हैं तो वहाँ की जो मुद्रा है वो है यूरो, और वहाँ की जो प्राइम मिनिस्टर है उनका नाम पेड्रो सांचेज। अभी हाल में ही इंडिया और चाइना ट्रूप में भड़कंप हो गया था, तो नौ तारीख को, नौ नाइन दिसंबर को, तो ये किस एरिया में हुआ था ये पूछ रहे हैं सवाल में। तो ये अरुणाचल प्रदेश का एक तवांग रीजन है, ये वहीं पे हुआ था, उस एरिया में हुआ था ये। अरुणाचल प्रदेश के जो चीफ मिनिस्टर हैं उनका नाम है पेमा खांडू, और अरुणाचल प्रदेश के जो गवर्नर हैं उनका नाम है बी डी मिश्रा। तवांग रीजन हमेशा ध्यान में रखिए, ये हमेशा न्यूज़ में होता है।
India's first green steel brand Kalyan Ferrista launched by. Bharat का पहला green steel brand Kalyan Ferrista इसे किस किस किन्होंने इसे लॉन्च किया है? तो हमारे स्टील मिनिस्टर है ज्योतिरादित्य सिंधिया, इन्होंने इसका उद्घाटन किया है कल्याण फेरेस्टा का। ये भारत का पहला ग्रीन स्टील ब्रांड है। अभी हाल में ही न्यूज़ में था क्रिस्टियानो रोनाल्डो जो थे, जो है हमारे, वो अभी सऊदी अरेबियन क्लब का जो सऊदी अरब का जो अरब अरब का जो क्लब है उसे ज्वाइन किया है। तो उस क्लब क्लब का नाम क्या है? तो उस क्लब का नाम है अल नसर। क्रिस्टियानो रोनाल्डो हमारे पुर्तगाली के फुटबॉलर है और नंबर वन में आते हैं ये। क्या सवाल में यही पूछा गया है कि जिस सऊदी अरेबियन क्लब को इन्होंने ज्वाइन किया है उसका नाम क्या है? तो उसका नाम है अल नसर। ये इंपॉर्टेंट है, इसे ध्यान में रखिए। Who has been crowned as Miss World 2022? Miss World का खिताब इस बार किन्होंने जीता है? तो वो हमारी देश की ही हैं, सरगम कौशल नाम है, सरगम कौशल, और ये जम्मू कश्मीर की हैं, Jammu Kashmir. Who has inaugurated 10 mobile health clinics doctor आपके द्वार? किस किन्होंने 10 मोबाइल हेल्थ क्लिनिक्स डॉक्टर आपके द्वार का को इनॉग्रेट किया है? तो ये हमारे पावर मिनिस्टर है आर के सिंह, और ये कहाँ हुआ है? ये भोजपुर बिहार में एक जगह है, आरा के पास, ये वहाँ हुआ है। 10 हेल्थ क्लिनिक्स डॉक्टर आपके द्वार। Prime Minister Prize for Excellence Award 2022 in Science in Teaching has been won by. Prime Minister Prize for Excellence Award 2022 science के क्षेत्र में किसे मिला है? तो ये है वीना नायर। वीना नायर को मिला है ये साइंस और टीचिंग के क्षेत्र में Prime Minister Prize for Excellence Award.
Local adaptation champion award 2022 ये किसे दिया गया है? तो ये दिया गया है श्याम शिखर प्रयोग which was जो कि कॉप ट्वेंटी सेवन में हुआ है। Shyam Shikhar Prayog. US presidential lifetime achievement award अभी दिया गया है, तो ये किसे दिया गया है? US presidential lifetime achievement award, तो ये दिया गया है कृष्णा वाविलाला को। Krishna Vavilala. Which state has received first prize in category of Ayush Bharat Health Account ID generation? सवाल कर रहे हैं कि जो Ayush Bharat health account ID generation है, इसमें किस राज्य को पहला प्राइज़ मिला है? इसमें एक्चुअली है क्या कि जो अकाउंट आईडी जनरेशन होता है हमारा आधार का, वो सबसे ज़्यादा किस किस शहर में हुआ है, उसके हिसाब से ये प्राइज़ मिला है। तो ये है हमारा जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर की बात कर रहे हैं तो वहाँ के जो लेफ्टिनेंट गवर्नर है वो उनका नाम है मनोज सिन्हा, और जो पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर थे हमारे उनका नाम था जीसी मुर्मू। ये फर्स्ट हमेशा याद रखिए जम्मू कश्मीर के बारे में। World's first hydrogen fuel engine aircraft has been launched by, दुनिया का पहला हाइड्रोजन फ्यूल इंजन एयरक्राफ्ट है वो किस कंपनी ने लॉन्च किया है? तो ये हमारा दो कंपनी है, एक है ब्रिटिश की रॉल्स रॉयस और एक है ईजी जेट। ये दुनिया का पहला हाइड्रोजन से चलने वाला एयरक्राफ्ट लॉन्च किया गया है इनके द्वारा, इन दो कंपनी के द्वारा। तो इसे हमेशा याद रखिए, रॉल्स रॉयस ब्रिटिश कंपनी है, कार मेकिंग कंपनी है, और easy jet. Which team has won the title of fourth Tennis Premier League 2022, which was held in Pune? Fourth table tennis Premier League जो अभी हाल में हुआ था पुणे में, तो उस उसके विजेता कौन रहे? तो उसके विजेता रहे हैदराबाद स्ट्राइकर। हैदराबाद स्ट्राइकर, ये पुणे में हुआ था।
Twenty first Hazare trophy 2022-2023 has been won by which team? तो ये सवाल कर रहे हैं कि जो हजारे ट्रॉफी अभी मिला है, जिसका इक्कीसवां एडिशन हुआ है, ये किन्होंने जीता है? तो ये जीता है सौराष्ट्र टीम। और किसे इन्होंने हराया? ये इन्होंने महाराष्ट्र को हराया है, महाराष्ट्र को। India's first infantry museum has been opened in which Indian state? तो भारत का पहला इन्फेंट्री म्यूजियम खोला गया है, तो किस शहर में खोला गया है ये? तो ये एक महू डिस्ट्रिक्ट है मध्य प्रदेश का, वहाँ इसे ओपन किया गया है। म्यूज़ियम है ताकि टूरिज़्म को बढ़ावा मिल सके। मध्य प्रदेश के जो चीफ मिनिस्टर है उनका नाम है शिवराज सिंह चौहान, और जो मध्य प्रदेश के जो गवर्नर है उनका नाम है मंगू भाई पटेल। सवाल कह रहा है B B C's hundred most influential list अभी रिलीज्ड हुई थी, तो इसमें भारत के कितने रिनॉन्ड पर्सनालिटी है उनका नाम आया है? तो इसमें हमारे भारत के चार रिनॉन्ड पर्सनालिटी है, जिनमें पहला नाम है प्रियंका चोपड़ा, जो कि फिल्म इंडस्ट्री से रिलेटेड है। ये हमारे दूसरे नंबर पे हैं हमारी गीतांजलि श्री, ऑथर हैं ये। और थर्ड नंबर पे है श्रीषा बंडला, ये एस्ट्रोनॉट हैं। और फोर्थ नंबर पे है हमारे स्नेहा जवाले, ये हमारी सोशल वर्कर है। तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट में मे भी ये चार में से कोई एक पूछा जा सकता है, या फिर ये अंक तो आपको ध्यान में रखने ही है कि हंड्रेड मोस्ट इन्फ्लुएंशियल लिस्ट जो बीबीसी के द्वारा है वो उसमें हमारे चार इंडियन पर्सनैलिटी को शामिल किया गया है। अभी हाल में ही sixteenth edition of sixteenth edition Suryakiran exercise को कंडक्ट किया गया था। तो सूर्यकिरण हम किसके साथ आ, करते हैं? हम करते हैं नेपाल के साथ। और सोलहवां एडिशन था इसका। नेपाल का जो कैपिटल है वो है काठमांडू, और वहाँ की जो करेंसी है वो है नेपालीज रूपी।
फिफ्टी फर्स्ट मैत्री दिवस, जिसे फ्रेंडशिप डे भी कहते हैं, हम लोग ने इसे मनाया है। हम लोग इसे हमारे पड़ोसी देश बांग्लादेश के साथ ही मनाते हैं और इसे सिक्स दिसंबर को सेलिब्रेट करते हैं, मैत्री दिवस सिक्स दिसंबर को। सिक्सटी सेवेंथ महापरिनिवारण दिवस was observed on six December on the death anniversary of whom. सवाल ये पूछ रहा है कि महापरिनिवारण दिवस सेलिब्रेट किया जाता है सिक्स दिसंबर को, ये किसके डेथ एनिवर्सरी पर? तो ये बी आर अंबेडकर के डेथ एनिवर्सरी पर इसे ऑब्जर्व किया जाता है महापरिनिवारण दिवस को। और बी आर अंबेडकर के बारे में कुछ बात जान ले कि हमारे ये फर्स्ट लॉ मिनिस्टर रहे हैं। International anti corruption day was observed recently on ninth December. What was the theme of the day? अभी हाल में ही इंटरनेशनल एंटी करप्शन डे को हम लोगों ने ऑब्जर्व किया नाइन्थ दिसंबर को, तो इसका थीम क्या रहा? तो इसका थीम है uniting the world against corruption. Corruption के खिलाफ जोड़ना, पूरे पूरे विश्व को एक साथ करप्शन के खिलाफ लड़ना है। Who has become the first ever transgender councillor of the Union Territory of Delhi? सवाल पूछ रहा है कि दिल्ली के पहली ट्रांसजेंडर काउंसलर कौन बनी है? तो इसका है, यह है Bobby Kinnar. Bobby Kinnar. Who has become the new chairman of Institute of Chartered Accountant of India recently? अभी हाल में ही Institute of Chartered Account of India के नए चेयरमैन नियुक्त किए गए हैं, तो कौन है ये? तो इनका नाम है विजेंदर शर्मा। विजेंदर शर्मा। और Institute of Chartered Accountant of India के जो प्रेसिडेंट हैं उनका नाम है देवाशीष मित्र। देवाशीष मित्र, हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में।
Which Indian state has declared to distribute LPG cylinder in just rupees 500 from 1st April 2023? सवाल कर रहा है कि कौन सा ऐसा भारत, भारत का राज्य है जो ये डिक्लेयर किया है कि फर्स्ट अप्रैल 2023 से वो L P, L P G cylinder को महज पाँच सौ रुपये में, अ, उसे लोग खरीद पाएंगे। तो ये है राजस्थान। राजस्थान की सरकार ने ऐसा निर्णय लिया है। तो राजस्थान के जो चीफ मिनिस्टर है उनका नाम है अशोक गहलोत और राजस्थान के जो गवर्नर है वो है Kalraj Mishra. Tennis premier league 2020 का खिताब किसने जीता है? Who has, which team, uh, who, uh, which team has won the Tennis Premier League 2022? तो ये है हैदराबाद स्ट्राइकर, पुणे में ये हुआ है, Hyderabad striker. What is the rank of India in the world cuisine list? ये अभी हाल में एक रैंक आया था वर्ल्ड क्यूजीन लिस्ट 2022 का, जिसमें, अ, ये रैंक निकाला गया कि इंडिया का क्या रैंक है क्यूजीन की फील्ड में। तो इंडिया ने फिफ्थ रैंक हासिल किया है इसमें। और जो क्यूजीन, अ, गया था रैंक के लिए वो था शाही पनीर। तो शाही पनीर के, शाही पनीर को, अ, इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से, अ, रैंक के लिए भेजा गया था, मतलब उसके नाम को। ये आपको ये चीज़ जानने की ज़रूरत है कि इसका रैंक फिफ्थ रहा है वर्ल्ड क्यूजीन लिस्ट 2022 में इंडिया का। Exercise Sudarshan Prahar conducted by Indian Army Sudarshan Chakra Corps at which place? अभी हाल में ही, अ, सुदर्शन प्रहार एक्सरसाइज कंडक्ट किया गया था हमारी इंडियन आर्मी की तरफ से, अ, सुदर्शन चक्र कॉर्प को। तो कहाँ किया गया ये? तो ये राजस्थान में किया गया, राजस्थान में। Who has become the India's first female Muslim fighter pilot? अ, पहली भारत की मुस्लिम फीमेल फाइटर पायलट कौन बनी है? तो इनका नाम है सानिया मिर्ज़ा, ये उत्तर प्रदेश की है और इन्होंने ही अभी first female first female Muslim fighter बन चुकी हैं ये। उत्तर प्रदेश की बात करें तो वहाँ के जो चीफ मिनिस्टर है उनका नाम है योगी आदित्यनाथ और जो गवर्नर है वो आनंदीबेन पटेल है। Which is the third ship of the survey vessel large project which was launched at Chennai recently? सवाल कह रहा है कि जो हमारा थर्ड शिप था सर्वे वेसल लार्ज प्रोजेक्ट का, वो अभी कहाँ लॉन्च हुआ है, उसे कहाँ लॉन्च किया गया है और उसका नाम क्या है। तो लॉन्च तो उसे चेन्नई में किया गया है, जैसे कि यहाँ पे दिया हुआ भी है, और उसका नाम है इक्षक। और ये बहुत ज़्यादा अभी न्यूज़ में था। और इक्षक का मतलब होता है गाइड। ये बहुत ही न्यूज़ में था, तो ये भी सवाल को पूछ, पूछ सकते हैं कि इक्षक का मतलब क्या हो सक, क्या था। तो इसका मतलब आप ध्यान में रखेंगे, इक्षक मीन्स गाइड। और ये थर्ड शिप था हमारा सर्वे वेसल लार्ज प्रोजेक्ट का। अभी गमछा को जीआई टैग मिला है, तो किस राज्य का मिला है, इसे जीआई टैग बनाया गया है? तो ये राज्य है आसाम। आसाम को बना है कि आसाम को ये जीआई टैग दिया गया है। और आसाम की बात करें तो वहाँ के जो चीफ मिनिस्टर हैं उनका नाम है डॉक्टर हिमंता बिस्वा शर्मा, और आसाम के जो गवर्नर है उनका नाम है Jagdish Mukhi. Who has become the most expensive player in the history of IPL? अभी हाल में ही मोस्ट एक्सपेंसिव प्लेयर की बात आ रही थी, तो आईपीएल में अभी बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव में ये अभी इनको ख़रीदा गया है आईपीएल के लिए। तो ये इनका नाम है सैम कुरन, ये हमारे इंग्लैंड के खिलाड़ी हैं। आई गेस 18 करोड़ के अराउंड इनकी बिड लगी थी और ये रिकॉर्ड इन्होंने ब्रेक कर दिया है इस, इस बार आईपीएल का, और मोस्ट एक्सपेंसिव प्लेयर बन चुके हैं हमारे पूरे हिस्ट्री में आईपीएल के। अभी अभी फोर्टी एट मीटिंग हुआ था जीएसटी काउंसिल का, तो कहाँ हुआ था ये? तो ये हुआ था नई दिल्ली में। और जीएसटी की बात जान लें कि ये 101 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2016 के द्वारा इसे लाया गया था, नई दिल्ली में हुआ था, इसे अब हमेशा याद रखेंगे।
Who has been appointed as the chairman of the National Commission of Minorities? National Commission of Minorities के अभी भी नई चेयरमैन अपॉइंट हुए हैं, तो इनका नाम है, इनका नाम क्या है? इनका नाम है Shri Iqbal Singh Lalpura. Shri Iqbal Singh Lalpura. Who has been appointed as the chairman of the National Commission of Backward Classes? तो National Commission of Backward Classes के जो चेयरमैन अभी अपॉइंट हुए हैं उनका नाम है हंसराज गंगाराम। हंसराज गंगाराम। देखिए दोस्त, बहुत लोग ऐसा पढ़ाते हैं कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन दे देते हैं, फिर वो उसे किसी को काटते हैं, किसी को छोड़ते हैं। तो मुझे लगता है कि वो चीज़ उतना रेलेवेंट नहीं है। जो रेलेवेंट है एग्ज़ाम को लेके बस वही चीज़ वही चीज़ ही मतलब कि टीचर को बताना चाहिए। अ, मेरा ऐसा मानना है कि जो फैक्ट टू फैक्ट क्वेश्चन है उसी तरीके से बताना चाहिए, ताकि ज़्यादा प्रॉब्लम, ज़्यादा समझने में दिक्कत ना हो। लोग समझते हैं एम सी क्यूज़ रहता है तो वो पढ़ना शुरू कर देते हैं, उसमें टाइम वेस्ट भी होता है। ऐसे क्या होगा कि अगर आप अभी देख लोगे कि ये सवाल जो भी है उसका जवाब ये है, तो कहीं ना कहीं आपके दिमाग में वो रह जाएगा। और अगर सपोज कीजिए कि आकर आपके एग्ज़ाम में ये क्वेश्चन आ भी जाता है तो आपके ध्यान में ध्यान में कोई एम सी क्यू टाइप का कुछ नहीं बनेगा, बस यही ध्यान रहेगा कि इस क्वेश्चन का आंसर ये है। तो मेरा मानना है कि मेरा मानना ये है कि जो भी क्वेश्चन है उसके सीधा सीधे डायरेक्ट क्वेश्चन आंसर हो और उस आंसर से रिलेटेड जो भी इम्पोर्टेंट फैक्ट है उसे बता बताया जा सके। अभी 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 आ, बहुत ज़्यादा सर्च किया गया था गूगल पर कंपनी, इस कंपनी को, हमारे भारत की ही कंपनी है। तो ये कौन सी कंपनी है? ये टाटा आईपीएल है। ये टाटा आईपीएल, टाटा सन्स और आईपीएल दोनों ने एक जॉइंट कोलैबोरेशन है ये। तो इस कंपनी को ही अभी गूगल पे बहुत ज़्यादा सर्च किया गया था साल 2022 में। और इसी तरीके का ये भी क्वेश्चन है कि who has become the most search person on Google in the year in the 2022। ये सेम सेम क्वेश्चन ही ऊपर ही जैसा है, बस उसमें था कि उसमें कंपनी को के, के बारे में पूछ रहा था और इसमें पर्सन के बारे में पूछ रहा है। हालांकि ये वाला ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो सकता है आपके एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखें तो। तो कौन है ये? ये है नुपुर शर्मा। ये हमारी बीजेपी की फॉर्मर स्पोक्स पर्सन रही हैं, नुपुर शर्मा।
Which festival which also which is also known as Festival of Light recently celebrated in Tamil Nadu? सवाल ये है कि फेस्टिवल ऑफ लाइट के नाम से एक त्यौहार है जो अभी अभी तमिलनाडु में मनाया गया, तो उस त्यौहार का नाम क्या है? तो उस त्यौहार का नाम है कार्तिगाई फेस्टिवल। ये हमारे तमिलनाडु में सेलिब्रेट किया गया था, अभी रिसेंटली ही की बात, रिसेंट की बात है, और इसे फेस्टिवल ऑफ लाइट भी कहते हैं। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, एग्ज़ाम में आपको डायरेक्ट क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकता है कि इनमें से कौन सा फेस्टिवल है जिसे फेस्टिवल ऑफ लाइट कहते हैं। तो आपके ध्यान में बस एक ही चीज़ रहना चाहिए, कार्तिगाई फेस्टिवल, ये हमारा तमिलनाडु में अभी सेलिब्रेट किया गया था। तमिलनाडु की बात कर रहे हैं तो वहाँ के जो चीफ मिनिस्टर है उनका नाम एम के स्टालिन है, और जो वहाँ के जो गवर्नर है उनका नाम आर एन रवि है, R N Ravi. Eighth edition of India International Science Festival held in which Indian state? अभी अभी इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल का आठवां एडिशन किया गया था, तो ये कहाँ अभी हुआ है? ये हुआ है भोपाल में, भोपाल। तो इसे आप याद रखिए कि इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल इस बार हुआ था भोपाल में और ये आठवीं एडिशन रही है। First time in India tribal winter festival celebrated in which Indian state and union और यूनियन टेरिटरी? पहली बार भारत में ट्राइबल विंटर फेस्टिवल को मनाया गया, तो इसे कहाँ मनाया गया है? तो इसे मनाया गया है बंडीपोरा, जो कि जम्मू कश्मीर में है। बंदीपुरा इसे पहली बार मनाया गया है। ट्राइबल विंटर है ये, ट्राइबल विंटर फेस्टिवल ट्राइबल लोग की तरफ से बनाया गया था ये, और बंडीपुरा में किया गया है ये, जम्मू कश्मीर में है ये। ये इंपॉर्टेंट है, ये आपकी क्वेश्चन ज़्यादा चांसेस है एग्ज़ाम में आने के, क्योंकि ये पहली बार है और ये ट्राइबल पीपल, शायद ट्राइबल विंटर फेस्टिवल ऐसा नाम से तो समझ में आ रहा है। Tenth edition of North East Festival celebrated in which Indian state union territory? North East Festival को सेलिब्रेट किया गया था दसवीं एडिशन उसका, तो ये कहाँ सेलिब्रेट किया गया है? तो ये सेलिब्रेट किया गया है जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम, जो कि दिल्ली में है। तो इसका एडिशन टेंथ रहा है और ये नई दिल्ली में सेलिब्रेट किया गया है जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में।
दिल्ली के जो सीएम है उनका नाम अरविंद केजरीवाल है और वहाँ के जो लेफ्टिनेंट गवर्नर है वो है Vinay Vinay Kumar Saxena. Vinay Kumar Saxena. Seventh edition of India water summit 2022 अभी भी हुआ है। तो ये कहाँ हुआ था? ये हुआ है नई दिल्ली में। और इसका थीम क्या था? इसका थीम था restoration and conservation of small rivers in a large basin. ये इंपॉर्टेंट है, थीम हमेशा पूछते हैं एग्जाम में कि इसके थीम क्या है। तो इसी इस, इस थीम को आप हमेशा याद रखिए क्योंकि अभी हाल में ही हुआ है और बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहा है ये। तो इसका थीम है restoration and conservation of small rivers in a large basin. हुआ कहाँ था ये? नई दिल्ली में हुआ है। अभी हाल में ही some statistics on large number of road accidents have been done which account for how many deaths in India. सवाल में पूछ रहे हैं कि अभी हाल में ही कुछ गणना किया गया था रोड एक्सीडेंट्स को लेके कि रोड एक्सीडेंट्स अगर होते हैं तो कितने लोग उसमें मारे जाते हैं। तो जो ये डेटा आया है ये उस उन लोगों का डेटा है जो रोड एक्सीडेंट्स में अपने जान गंवा चुके हैं। तो इस बार जो साल में हुआ था वो हुआ है एक लाख तिरपन हज़ार नौ सौ बहत्तर लोगों ने अपने रोड एक्सीडेंट्स में जान गंवा दी है। तो ये बहुत ज़्यादा कंसर्न में है कि रोड एक्सीडेंट्स इतना ज़्यादा तो नहीं होना चाहिए, बिल्कुल नहीं होना चाहिए। और ये उन लोगों की संख्या है जो मर चुके हैं, जिन्होंने अपनी जान गंवा दी है रोड एक्सीडेंट्स में। तो ये चीज़ आप लोग भी ध्यान रखें कि ये चीज़ को कम से कम किया जाए, जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके इसे कम से कम किया जाए, क्योंकि ये ये आंकड़ा बहुत ज़्यादा है, तकरीबन डेढ़ लाख के अराउंड है ये चल रहा है। तो ये इम्पोर्टेंट है, इसे ध्यान में रखिए। World's first carbon border tariff has been signed and passed by which country? दुनिया में पहली बार कार्बन बॉर्डर टैरिफ को साइन किया गया है और इसे पारित कर दिया गया है, इसे पास कर दिया गया है यूरोपियन यूनियन यूनियन के द्वारा। तो क्या है ये? तो इसका ये है कि कार्बन डाइऑक्साइड जो भी एमिशन होता है उस पर ये टैरिफ लगाएंगे। और जैसे कि स्टील और सीमेंट को जो भी पॉल्यूटिंग चीज़ है, जो पॉल्यूट करते हैं, उन सब पर ये टैरिफ लगाएंगे। तो पहली बार ये पूरी दुनिया में किया गया है, यूरोपियन यूनियन ने इसे पास भी कर दिया है। तो इसका बस यही ऑब्जेक्टिव है कि जो भी कार्बन डाइऑक्साइड इमिट होता है उस पर ये टैरिफ लगाएंगे। तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है ये आपके एग्ज़ाम को लेकर। Recently Goa liberation has been observed, on which day it was celebrated? अभी हाल में ही गोवा लिबरेशन डे को ऑब्जर्व किया गया, तो किस दिन इसे किया गया है? तो ये किया गया नाइनटीन्थ दिसंबर को। और क्यों करते हैं ये? ऑपरेशन विजय को हम लोग सेलिब्रेट करते हैं नाइनटीन दिसंबर को, जो कि इंडियन आर्म फोर्सेस ने शुरू के द्वारा शुरू किया गया था 1961 में। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, याद रखिए कि नाइनटीन दिसंबर को ऑपरेशन विजय को हम लोग सेलिब्रेट करते हैं और नाइनटीन दिसंबर को ही गोवा लिबरेशन डे ऑब्जर्व किया गया। ये वही ये वही डे दिन है जिस दिन पुर्तगाली हमारे देश को छोड़ के चले गए चले गए थे। और पुर्तगाली के बारे में ये बात आप जानते होंगे कि वो फर्स्ट यूरोपियन थे जो फर्स्ट मतलब फर्स्ट फॉरेनर थे जो हमारे देश पे आए थे और वो ही लास्ट भी बने जो हमारे देश को छोड़ कर गए। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। Twelfth edition of Agni Warrior has been conducted by India and which country? Agni Warrior का बारहवां एडिशन अभी कंडक्ट किया गया भारत और किस देश के साथ? तो ये है सिंगापुर के साथ। अभी हाल में ही हुआ है ये, सिंगापुर के साथ हुआ है। अग्नि अग्नि वॉरियर की बात करेंगे तो इंडिया और सिंगापुर के बीच में हुआ है ये। और कहाँ हुआ था ये? ये हमारा हमारे महाराष्ट्र में हुआ था। सिंगापुर की बात कर रहे हैं तो वहाँ की जो करेंसी है वो है डॉलर, सिंगापुर की currency dollar.
India's first carbon neutral farm inaugurated in which Indian state recently? Bharat का पहला कार्बन न्यूट्रल फार्म को इनॉग्रेट किया गया, तो किस शहर में किया गया ये? ये किया गया अलुवा शहर में, जो कि केरल में है। अलुवा शहर। क्या आपका सवाल था? फर्स्ट कार्बन न्यूट्रल फार्म, तो first carbon neutral farm is in, ये इनॉग्रेट किया गया है अलुवा, केरल में है ये। और केरल की बात कर रहे हैं तो केरल के जो चीफ मिनिस्टर हैं उनका नाम है पिनराई विजयन। अभी अभी साहित्य अकेडमी पुरस्कार दिया गया, तो ये किस किन्हें दिया गया ये? तो साहित्य अकेडमी पुरस्कार 2020 का जो किताब है वो दिया गया है बद्री नारायण को, और टुमरी वर्ड के लिए उन्हें दिया गया है, तुमरी। तो ये बहुत ज़्यादा ही इम्पोर्टेंट है क्वेश्चन है कि साहित्य अकेडमी पुरस्कार 2022 ये बद्री नारायण को दिया गया है। ये वर्ड हमेशा याद रखिएगा, तुमरी, ये क्वेश्चन डायरेक्ट पूछा जा सकता है एग्जाम में। India's first drone skilling and training virtual e-learning platform has been inaugurated in which Indian state? किस भारतीय शहर में drone skilling and training virtual e learning platform को इनॉग्रेट किया गया है? तो ये है चेन्नई में। ये भारत का पहला है। इसमें सिखाया जाएगा ड्रोन को कैसे चलाया जाता है और ई लर्निंग प्लेटफॉर्म होगा ये, ताकि थोड़ा सा स्किल डेवलप हो सके हमारा ड्रोन में। और ये हुआ कहाँ है? ये हुआ है चेन्नई में, Chennai. Recently International Day of Person with Disability has been observed on which date? International Day of Person with Disability को अभी अभी ऑब्जर्व किया गया, तो ये किया गया हमारे थर्ड दिसंबर को। और इसका थीम क्या था? इसका थीम था transformative solution for inclusive development, the role of innovation in fuelling an accessible and equitable world. ये बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे बहुत ही ध्यान से याद रखिएगा कि International Day of Person with Disability का जो थीम था वो थीम था transformative solution for inclusive development, the role of innovation in fuelling an accessible and equitable world. Third December को ये ऑब्जर्व किया गया था।
जागुआर का साइंटिफिक नाम क्या है? अभी ये न्यूज़ में था इसलिए ये क्वेश्चन आया है। जागुआर का साइंटिफिक नाम है पैंथेरा ऑनका। अब बस इसे ध्यान में रखिएगा क्योंकि अभी ये न्यूज़ में रहा है, Panthera onca. Which state has recently won the Guinness Book of World Record for building longest double-decker metro bridge? सवाल कर रहा है कि किस राज्य को Guinness Book of World Record मिला है डबल डेकर मेट्रो ब्रिज बनाने के लिए? तो ये मिला है नागपुर को। नागपुर महाराष्ट्र की का ज़िला है और नागपुर को सिटी ऑफ ऑरेंजेस भी कहते हैं, सिटी ऑफ ऑरेंजेस। महाराष्ट्र के जो चीफ मिनिस्टर है उनका नाम है श्री एकनाथ शिंदे, अभी हाल में ही हुए थे इलेक्ट। और वहाँ के जो गवर्नर है भगत सिंह कोश्यारी उनका नाम है। Who has become the Prime Minister of Nepal recently? अभी हाल में ही इनका अपॉइंटमेंट हुआ है। ये नेपाल के प्राइम मिनिस्टर, इनका नाम है पुष्प कमल दाहाल। और हमारा पड़ोसी देश है नेपाल, और इनका जो करेंसी है वो रूपी है। और जो हमारे नेपाल के जो प्रेसिडेंट हैं उनका नाम है Bidya Devi Bhandari, Bidya Devi Bhandari. Which Indian state has become first of its kind to launch its own climate change mission? सवाल ये पूछ रहा है कि भारत का पहला कौन सा राज्य बन गया है जो अपना, अ, पहला राज्य बना है ये जो अपना, जो अपना क्लाइमेट चेंज मिशन शुरू करेगा। तो ये है तमिलनाडु। और भारत का जो मिशन है net zero net carbon emission वो 2070 तक का है जो भारत का मिशन है। पर ये तमिलनाडु अपना एक, अपना ही ये राज्य में क्लाइमेट चेंज मिशन को लॉन्च करने जा रहा है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे ध्यान में रखिए। Which are those Indian companies which has made its presence in top 100 defense company in list of SIPRI?
सवाल कह रहा है कि कौन सा भारतीय कंपनी है जिन्होंने सिपरी के टॉप हंड्रेड डिफेंस कंपनी में अपनी जगह बनाई है? तो हमारे भारत की दो कंपनी है, एक है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड और दूसरा है भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड। ये इंपॉर्टेंट है, इसे हमेशा याद रखिएगा। सिपरी का जो फुल फॉर्म है वो है Stockholm International Peace Research Institute और इसके जो हेड क्वार्टर है वो स्टॉकहोम में ही है, स्वीडन में। Who has become the engineer in chief in Indian Army? भारतीय आर्मी में इंजीनियर इन चीफ किसे कौन बने हैं? तो ये है अरविंद वालिया। हमारे अरविंद वालिया हैं, इन्हें चीफ इंडियन आर्मी में इंजीनियर इन चीफ बनाया गया है। India's first carbon farm declare to which Indian state? किस भारतीय भारतीय राज्य को फर्स्ट कार्बन फार्म डिक्लेयर कर दिया गया है? तो ये है केरल। केरल को फर्स्ट कार्बन फार्म घोषित कर दिया गया है केरल को। Which is the largest active volcano in the world? सबसे बड़ा एक्टिव वोल्केनो पूरी दुनिया में कौन बना है? वो है किलाऊ किला किलाउई, जो कि हवाई में है। तो ये आप हमेशा याद रखिएगा, ये अभी रिसेंटली न्यूज में था। किलाउई, थोड़ा सा नाम इसका थोड़ा स्ट्रेंज है, जो कि हवाई में होता है, हवाई यूएसए में है। हवाई के जो प्रेसिडेंट हैं उनका नाम है स्टैनफोर्ड बैलर्ड डोले और हवाई के जो कैपिटल है वो है होनोलुलु। ये कैपिटल हमेशा पूछता है, बहुत बार पूछा है ये क्वेश्चन कि हवाई के जो कैपिटल है उनका क्या नाम है, तो वो है होनोलुलु। इसे हमेशा याद रखिए। Who has been honoured with Kuvempu National Award 2022? Kuvempu National Award 2022 किसे दिया गया है? तो ये दिया गया है वी अन्नामलाई को। वी अन्नामलाई को दिया गया है, इसे याद रखिए। Kuvempu National Award. According to the report of the Worldwide Cost of Living Survey, which is the most expensive city of the world? Worldwide Cost of Living Survey 2022 के रिपोर्ट के मुताबिक सबसे ज़्यादा महंगा शहर कौन है पूरे विश्व में? तो पहले नंबर पे आता है सिंगापुर और दूसरे में आता है न्यूयॉर्क।
और अगर हम भारत की बात करें तो पहले नंबर पे आता है बेंगलुरु। ये रैंक पे भी दिया था, मतलब रैंक के हिसाब से दिया गया था। और ये फिर इसके बाद है चेन्नई और हैदराबाद। ये top three most expensive city है इंडिया में। और अगर हम अगर वर्ल्ड की बात करें तो वर्ल्ड में सबसे मोस्ट एक्सपेंसिव सिटी है सिंगापुर और उसके बाद न्यूयॉर्क। ये वही क्वेश्चन है जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया कि which is the most expensive city of India. तो यहाँ पे world wide cost of living survey के मुताबिक बैंगलोर को 161 रैंक मिला था मोस्ट एक्सपेंसिव सिटी में, और Chennai followed by Chennai and Ahmedabad. तो ये आपके लिए इम्पोर्टेंट है, ये आपको ध्यान में रखना है कि अगर वर्ल्ड की बात करें तो सिंगापुर, और अगर इंडियन स्टेट की बात करें तो Bengaluru. Which country has launched world first commercial moon lander? किस देश ने पहला कमर्शियल मून लैंडर को लॉन्च किया है? तो ये काम है जापान का। और लैंडर का नाम क्या है? लैंडर का नाम है M one. M one. Japanese prime minister Fumio Kishida है, फूमियो किशिडा। ये लैंडर का नाम हमेशा याद रखिए, कंफ्यूजन होता है कि ये नाम क्या था, तो ये आप हमेशा याद हमेशा याद रखिएगा कि लैंडर का नाम है M one. Orunodoi scheme has been recently launched by which Indian state to eliminate poverty? Orunodoi scheme को लॉन्च किया गया था, लॉन्च किया गया है पॉवर्टी को ख़त्म करने के लिए। तो किस राज्य ने ऐसा इनिशिएटिव लिया है? तो ये राज्य है असम। असम असम में दो नेशनल पार्क है, Kaziranga national park, Manas national park, और भी नेशनल पार्क है, लेकिन ये दो इम्पोर्टेंट नेशनल पार्क हैं। असम की जो राजधानी है वो है दिसपुर, पर यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है क्योंकि जो हाई कोर्ट है वो गुवाहाटी में है, गुवाहाटी में। India's first retail municipal green bond for solar plant has been launched in which Indian state? Bharat का पहला retail municipal green bond solar plant के लिए लॉन्च किया गया, तो किस शहर में किया गया ये? तो ये किया गया है इंदौर में, इंदौर मध्य प्रदेश में है ये।
Which Indian state has become the first to issue municipal bond? Bharat का कौन सा ऐसा राज्य बन गया है, पहला राज्य बन गया है जो म्यूनिसिपल बॉन्ड को इशू करेगा? तो वो है पूना। पूना बना है ये। Which city, city hosted first Sherpa meeting of India G twenty presidency? कौन सा, भारत का कौन सा ऐसा शहर है जो जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी को होस्ट करेगा? तो ये है उदयपुर डिस्ट्रिक्ट, राजस्थान की उदयपुर डिस्ट्रिक्ट। और जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी का जो थीम है वो है one earth one family one future. तो ये थीम हमेशा आप याद रखेंगे जो है one earth one family one future का। और ये हुआ है उदयपुर, जो कि राजस्थान की डिस्ट्रिक्ट है। Which minister has launch Nayi Chetna पह, पहल बदलाव की? ये नई चेतना पहल बदलाव की किस मिनिस्ट्री द्वारा लॉन्च की गई है? तो ये मिनिस्ट्री है ministry of rural development and Panchayati Raj. और इसके जो मिनिस्टर है वो है गिरिराज सिंह। तो ये इम्पोर्टेंट है क्योंकि गवर्नमेंट स्कीम अगर कुछ लॉन्च होती है तो वो <clears throat> बहुत ज़्यादा पूछा जाता है किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में। तो ये आप हमेशा ध्यान रखेंगे कि नई चेतना जो है ये rural development and Panchayati Raj ministry का लॉन्च किया हुआ है और इसके जो मिनिस्टर है वो है Giriraj Singh. Who has become the chairman of the Atomic Energy Regulatory Board? Atomic Energy Regulatory Board के नए चेयरमैन कौन बनाए गए हैं? तो इनका नाम है Dinesh Kumar Shukla. Dinesh Kumar Shukla. Who has been appointed as the India's ambassador to Saudi Arabia? Saudi Arabia, Arabia के नए इंडियन, इंडिया, इंडियन एम्बेसडर कौन बने हैं? तो उनका नाम है सोहेल अजाज खान। ये एम्बेसडर बार बार पूछते हैं एग्जाम में, तो इसे तो बिल्कुल ध्यान में रखिएगा। सऊदी अरेबिया के जो इंडियन एम्बेसडर है वो उनका नाम है Sohail Azaz Khan. Consecutively three times blind T twenty world cricket world cup twenty twenty के विनर कौन रहे हैं? लगातार तीन बार T twenty cricket world cup twenty twenty के का जो विनर रहा है वो हमारा देश भारत रहा है। तो ये एक माइलस्टोन है हमारे लिए कि लगातार तीसरी बार हमने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के विनर रह चुके हैं। तो ये चीज़ ध्यान में रखिए, लगातार तीन बार रहा हो चुका है ये। Which country has hosted India United Nation Biodiversity Conference 2022? कौन सा देश है जो यूनाइटेड नेशन बायोडाइवर्सिटी कॉन्फ्रेंस 2022 का होस्ट बना है? तो वो है कनाडा। कनाडा की बात करें तो जो कैपिटल है वो ओटावा है और जो वहाँ की जो करेंसी है वो है dollar. Which country has become first in FIFA World Cup ranking? FIFA World Cup ranking में पहला प्रथम स्थान बनाने वाला कौन सा देश बन गया है? तो ये है ब्राज़ील। और हमारा हमारा देश भारत का क्या रैंक है? तो 106 रैंक है इस फीफा वर्ल्ड कप रैंकिंग में। ब्राज़ील की बात करें तो जो ब्राज़ील की जो कैपिटल है ब्राज़ीलिया और वहाँ की जो करेंसी है रियाल। और ब्राज़ील के जो प्रेसिडेंट हैं उनका नाम है Luiz Silva. Luiz Silva. Earthshot Prize has been given to which Indian company? किस भारतीय कंपनी को अर्थ शॉट प्राइज दिया गया है? तो ये कंपनी है Khetri. Khetri. Earthshot Prize given to Khetri. RBI ने अभी रेपो रेट को किस किस स्तर पे रखा है? तो अभी रेपो रेट का रेपो रेट चल रहा है सिक्स दशमलव दो पाँच प्रतिशत। और आरबीआई के जो गवर्नर है उनका नाम है Shri Shaktikanta Das. Reverse repo rate की बात करें तो आरबीआई ने अभी रिवर्स रेपो रेट को अभी थ्री दशमलव तीन दशमलव दशमलव तीन पाँच प्रतिशत रखा है। और अगर हम बैंक रेट की बात करते हैं तो छः दशमलव पाँच शून्य प्रतिशत पर इसे अभी रखा गया है। अगर हम एमएसएफ की बात करते हैं, मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी की, तो ये है छः दशमलव पाँच जीरो पर प्रतिशत रखा गया है इसे। एक्सरसाइज ऑस्ट्रा हिंड 2022 को अभी कंडक्ट किया गया था भारत और विच और किस किस देश के साथ हम ये ऑस्ट्रा हिंड करते हैं? तो ये करते हैं हम ऑस्ट्रेलिया के साथ। और कहाँ किया गया इसे? इसे किया गया राजस्थान में। राजस्थान।
और अगर हम ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो वहाँ का जो कैपिटल है वो है, इसे कहते हैं कैनबेरा। जो ऑस्ट्रेलिया के जो प्राइम मिनिस्टर है उनका नाम है एंथनी अल्बनीज़। और जो करेंसी है ऑस्ट्रेलिया की वो है dollar. Which Indian state has won the prestigious Vijay Hazare Trophy? Vijay Hazare Trophy 2022 का खिताब किस टीम ने जीता है? यहाँ पे स्टेट नहीं होगा, टीम होगा। तो ये है Saurashtra cricket team. Saurashtra cricket team ने इसका खिताब जीता है। विजय हजारे ट्रॉफी का सौराष्ट्र क्रिकेट टीम ने जीत लिया है। Who has inaugurated rehabilitation project in Nainital? Rehabilitation project Nainital में किन्होंने इनॉग्रेट किया? तो ये है हमारे मनोज कुमार। मनोज कुमार ने इसको इनॉग्रेट किया है नैनीताल में। क्या? Rehabilitation project. नैनी उत्तराखंड की बात करें, उत्तराखंड का ये ज़िला है और वहाँ के जो चीफ मिनिस्टर है उत्तराखंड की उनका नाम है पीयूष कुमार धामी और जो गवर्नर है उत्तराखंड की वो है गुरमीत सिंह। गुरमीत सिंह। स्वीट रेवोल्यूशन किस फील्ड से रिलेटेड है? तो ये है हनी। ये अभी बहुत ज़्यादा न्यूज़ में था तो इसे ध्यान में रखेंगे। और स्टैटिक क्वेश्चन का ये पार्ट हो सकता है और अगर पूछा जाए तो आप इसे बताएंगे। Sweet revolution related to honey. और अगर हम पूछें वाइट रेवोल्यूशन तो ये होगा मिल्क से। Who has become the new MD CEO of National Dairy Development Board? National Dairy Development Board के न्यू एमडी सीईओ कौन बनाया गया है? तो ये है मिनीश शाह। मिनीश शाह। और वाइट रेवोल्यूशन के जो फाउंडर है वो है वर्गीस कुरियन। और वाइट रेवोल्यूशन जो है वो दूध से ही जुड़ा है। और नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड का जो हेडक्वार्टर है वो है आनंद डिस्ट्रिक्ट, जो कि गुजरात में पड़ता है। तो ये सब चीज़ आप याद रखेंगे। Who has become the first black and second woman president of Harvard University?
हार्वर्ड यूनिवर्सिटी की पहली ब्लैक और दूसरी वुमेन प्रेसिडेंट कौन बनी है? तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो उनका नाम है क्लॉडिन गे। तो उन्हें ये अवसर प्राप्त हुआ है हार्वर्ड यूनिवर्सिटी की वुमेन प्रेसिडेंट बनने का। ये दूसरी वुमेन प्रेसिडेंट है, पर ये पहली फर्स्ट ब्लैक वुमेन है। ये चीज़ आप हमेशा ध्यान में रखेंगे। Who has been appointed as the MD CEO of Ashok Leyland? Ashok Leyland जो हैवी व्हीकल मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, हमारे देश का जितना भी लगभग मैक्सिमम यातायात जो भी हैवी ट्रांसपोर्टेशन होता है वो इसी कंपनी के व्हीकल के थ्रू होता है। तो इसके एम डी सी ओ कौन है? तो वो है Shenu Agarwal. Shenu Agarwal. Leo Varadkar of Indian origin has become the new prime minister of which country? Leo Varadkar जो कि भारतीय मूल की ही हैं, वो अभी किस किस देश के प्राइम मिनिस्टर बने हैं? तो वो बने हैं आयरलैंड के प्राइम मिनिस्टर। और आयरलैंड की बात कर रहे हैं तो आयरलैंड की जो कैपिटल है उन वो है डबलिन, और वहाँ का जो मुद्रा है वो है यूरो। ये इंडियन ओरिजिन ही है, ये हमेशा याद रखिए, Leo Varadkar. Which country has issued the first of its kind with the signature of woman on its first bank note? ये पहला इनिशिएटिव लिया गया हुआ है इस कंट्री के द्वारा। इसमें इन्होंने अपने बैंक नोट पर पहली बार वुमेन का सिग्नेचर रखा है। तो ये कौन सा देश है? ये है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। ये पहला बार किया गया है, फर्स्ट ऑफ इट्स काइंड है, तो इसे ध्यान में रखिए। Joint military exercise Kazind 2022 conducted between India and which other country? अभी हाल में ही हुआ था ये। तो ये जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज काजिंद, तो काजिंद हम लोग किसके साथ करते हैं? ये है कजाकिस्तान। नाम से ही समझ में आ रहा है, के ए जेड और के ए जेड और हमारे देश का आई एन डी। तो ये चीज़ ध्यान में रखिए, थोड़ा इजी हो जाता है समझना। Kazind 2022 India and Kazakhstan. Capital है कजाकिस्तान की बात करें तो वहाँ का जो कैपिटल है उसका नाम है अस्तना, और वहाँ की जो करेंसी है वो है टीनजी, और कजाकिस्तान के जो प्राइम मिनिस्टर है उनका नाम है Ali Khan. Ali Khan.
Which state has launch chief minister Udayan Ude Khiladi Unnayan Yojana on national sports day? किस भारतीय राज्य ने उड़े खिलाड़ी उन्नयन योजना को लॉन्च किया हुआ है? किस राज्य के चीफ मिनिस्टर ने? उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर ने उड़े खिलाड़ी उड़े योजना को नेशनल स्पोर्ट्स डे के अवसर पर लॉन्च किया था। तो ये ध्यान में रखिए। Which Indian state has become Har Ghar Jal certified state? Bharat का कौन सा ऐसा राज्य है जो हर घर जल सर्टिफाइड स्टेट हो चुका है? तो वो है गोवा एंड दादर एंड नगर हवेली। ये सर्टिफाइड स्टेट हो चुका है जहाँ पे हर घर जल, इसका मतलब ये हुआ कि जो हमारा फ्लैगशिप प्रोग्राम था हमारा गवर्नमेंट का, वो पूरा हो चुका है इस जगह पे। क्या है दो? एक है गोवा एंड दादर एंड नगर हवेली। पहला गोवा एंड दादर एंड नगर हवेली। गोवा की बात कर रहे हैं तो वहाँ के जो कैपिटल हुआ पणजी, वहाँ के जो चीफ मिनिस्टर है उनका नाम है प्रमोद सावंत और गोवा के जो गवर्नर है उनका नाम है P S Sreedharan. Which portal has been launched by the union government to bring together all the awards of the various ministries of the government under one platform? सवाल कर रहा है कि कौन सा ऐसा पोर्टल है जो कि यूनियन सरकार के जितने भी अवार्ड्स हैं, जितने भी मिनिस्ट्रीज़ के अवार्ड्स हैं, उसको एक प्लेटफॉर्म पे लाया जाए। तो एक प्लेटफॉर्म पे लाने के लिए जितने भी अवार्ड्स मिनिस्ट्री द्वारा दिए जाते हैं वो अब मिलेंगे राष्ट्रीय पुरस्कार अवार्ड के नाम से। तो जो राष्ट्रीय पुरस्कार अवार्ड होगा उनमें से, उनमें सारे जितने भी मिनिस्ट्रीज़ है गवर्नमेंट के, उसमें जितने भी लोग को अगर अवार्ड है वो सब उसी के द्वारा दिए जाएंगे, उसी के अंतर्गत आएंगे ये। तो ये आप याद रखिए कि जितने भी अवार्ड्स हैं वो राष्ट्रीय पुरस्कार अवार्ड के नाम के अंडर ही अब दिए जाएंगे। इम्पॉर्टेंट सवाल है क्योंकि ये गवर्नमेंट से रिलेटेड है, तो इसे समझने का प्रयास कीजिएगा। India's first earthquake memorial inaugurated in which Indian state? Bharat का पहला अर्थक्वेक मेमोरियल किस राज्य में इनॉग्रेट हुआ है? तो ये हुआ है गुजरात में। अर्थक्वेक मेमोरियल जो है एक मेमोरियल है जिसे गुजरात में इनॉग्रेट किया गया है और ये भारत का पहला अर्थक्वेक मेमोरियल है।
गुजरात की बात कर रहे हैं तो वहाँ के जो चीफ मिनिस्टर हैं उनका नाम है श्री भूपेंद्र रजनीकांत पटेल, और वहाँ के जो गवर्नर हैं उनका नाम है आचार्य देवव्रत। आप इसे ऐसे याद रख सकते हैं जैसे कि फर्स्ट अर्थ क्वेक मेमोरियल पूछेगा, आप सीधा गुजरात सोचेंगे, अर्थ क्वेक मेमोरियल गुजरात, और फिर आप सीएम और गवर्नर को ध्यान में रखेंगे। Which ministry has launched Smile 75 initiative? तो मिनिस्ट्री यहाँ सवाल पूछ रहा है, स्माइल 75 इनिशिएटिव जो है वो किस मिनिस्ट्री द्वारा लॉन्च की गई है? तो ये है ministry of social justice and empowerment. और ऑब्जेक्टिव क्या है इसका? इसका ऑब्जेक्टिव है to make cities and municipal areas begging free and make a strategy for comprehensive rehabilitation of the person engaged in the act of begging through the coordinated action. तो ये इंपॉर्टेंट है, ये चीज़ आपको समझना होगा। बेगिंग फ्री, ये चीज़ ध्यान में रखिएगा, स्माइल एट 75, तो इसे ध्यान में रखना होगा क्योंकि हमारे आज़ाद होने का भी पचहत्तरवा वर्षगांठ मनाया जा रहा है, तो ये सोचा जा रहा है कि बेगिंग फ्री होना चाहिए ये, तो उसी का ये ऑब्जेक्टिव है स्माइल 75। और ये जितने भी इस तरह के जो भी इनिशिएटिव ली जाती है गवर्नमेंट, वो सब सोशल जस्टिस एंड एम्पावरमेंट के अंडर आते हैं, justice, social justice and empowerment. Which Indian state has launch Pudhumai Penn scheme for the state's girl student? Bharat का कौन सा ऐसा राज्य है जो पदुमाई पेन जो गवर्नमेंट स्कीम है उसे लॉन्च किया गया है वहाँ के गर्ल स्टूडेंट्स के लिए? तो ये है तमिलनाडु। पदुमाई पेन का मतलब होता है मॉडर्न वुमेन, तो ये स्टेट गवर्नमेंट का स्कीम है। तो स्कीम से रिलेटेड बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में, तो इसे ध्यान में रखिएगा कि पदुमाई पेन पूछा जाए तो आप तमिलनाडु सोचेंगे। पदुमाई पेन का मतलब है modern women. Samarth and e governance portal launched by which Indian state? Samarth जो है वो किस भारत, भारतीय राज्य के इनिशिएटिव है? तो ये आप कहेंगे उत्तराखंड। ये ई गवर्नेंस पोर्टल है, मतलब इलेक्ट्रॉनिकली गवर्नेंस गवर्नमेंट का जितना भी इनिशिएटिव है वो सब इस पे आप देख सकते हैं।
उत्तराखंड का ये प्रोजेक्ट है। Who has become the chief minister of Himachal Pradesh? तो ये क्वेश्चन तो अब आपको ध्यान में आ गया होगा, सुखविंदर सिंह सुक्खू यहाँ के चीफ मिनिस्टर बने हैं हिमाचल प्रदेश के। और हिमाचल प्रदेश के अभी डिप्टी सीएम भी बने हैं, तो वो आप मुझे बताइएगा कमेंट बॉक्स में अगर आपको ये याद हो तो। फर्स्ट बने हैं वो। Which Indian state has launched one district one sports scheme? Bharat का ऐसा कौन सा राज्य है जो one district one sports scheme को लॉन्च किया है? तो ये है उत्तर प्रदेश। और उत्तर प्रदेश के जो चीफ मिनिस्टर है उनका नाम है योगी आदित्यनाथ और जो गवर्नर है वो आनंदीबेन पटेल है। क्या आप मुझे बता सकते हैं कि उत्तर प्रदेश में कितने सारे नेशनल पार्क हैं? अगर आपको ये बात पता हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में प्लीज़ बताएं। According to the World Malaria Report 2022, how many active cases of malaria registered according to WHO? World Health Organization के मुताबिक कितने सारे एक्टिव मलेरिया के केसेस रजिस्टर्ड हुए हैं इस साल 2022 में? तो ये हुए 247 मिलियन। मतलब ये मलेरिया, वर्ल्ड मलेरिया रिपोर्ट का जो कहना है कि लास्ट ईयर जो एक्टिव केसेस रजिस्टर्ड किए गए हैं मलेरिया को लेके वो तकरीबन 247 मिलियन के हैं। 247 मिलियन, ये डेटा याद रखिएगा कि ये डेटा हमेशा, डेटा जो फैक्चुअल डेटा होता है वो एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है, डायरेक्ट क्वेश्चन उससे आता है, तो ये ध्यान में रखिए 247 million. What is India's GDP growth rate in the year 2022-2023? तो मार्च, अप्रैल मंथ से शुरू होता है और मार्च तक जाता है ये, इसलिए 2022 से 2023 तक लिखा जाता है। तो भारत का जो जीडीपी ग्रोथ रेट है वो 6.9% से बढ़ेगा, ये आकलन किया गया हुआ है, 6.9%, 6.9%। Which bank has claimed with EAG Laureate Award? तो EAG Laureate Award 2022 को किस बैंक को दिया गया है? तो ये है, ये बैंक है बैंक ऑफ बड़ौदा। और बैंक ऑफ बड़ौदा का जो हेडक्वार्टर है वो वडोदरा में है। और बैंक ऑफ बड़ौदा के जो चेयरमैन है उस, उनका नाम है हसमुख आदिया, हसमुख आदिया।
Which Indian university has become first to score 3.85 by NAAC receiving grade A recently? Bharat का कौन सा ऐसा यूनिवर्सिटी है जिसको नैक द्वारा ग्रेड ए के श्रेणी में रखा गया है, क्योंकि इन्होंने थ्री तीन दशमलव आठ पाँच स्कोर किया था। तो ये ये यूनिवर्सिटी है गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी, जो कि अमृतसर में स्थित है। इम्पॉर्टेंट है, ये आपको ध्यान में रखना है। Which country has topped in the Global Food Security Index 2022? Global Food Security Index में कौन सा ऐसा देश देश है जो टॉप पे रहा है? तो ये देश है फिनलैंड। और इसमें हमारे भारत का क्या रैंक रहा है? तो भारत का रैंक रहा है 107। ये चीज़ आप याद रखेंगे क्योंकि टॉप के कंट्री और जो हमारा भारत देश का जो रैंक है वो हमेशा पूछा जाता है। फूड सिक्योरिटी की बात हो रही है इसमें, तो फूड सिक्योरिटी आप समझ ही सकते हैं किस आ, क्या रैंक है, वो, किस रैंक पर हम अभी स्टैंड कर रहे हैं। और फिनलैंड की बात करें तो कैपिटल है वहाँ की हेलसिंकी। फिनलैंड की जो करेंसी है वो है यूरो। और वहाँ के जो प्राइम मिनिस्टर है उनका नाम है Sanna Marin. India's longest escape tunnel constructed in which Indian state और यूनियन टेरिटरी? भारत का लम, आ, सबसे लंबा एस्केप टनल कंस्ट्रक्ट किया गया है, तो ये कहाँ हुआ है? ये हुआ है बनिहाल। ये कहाँ पे है? ये कटरा रेलवे लाइन के पास है। कटरा रेलवे लाइन से कनेक्ट होता है ये, बनिहाल से कटरा रेलवे लाइन को कनेक्ट करता है ये एस्केप टनल। और कहाँ है ये? ये है जम्मू कश्मीर में, Jammu Kashmir. Which state gamosa got GI tag? Gamosa जो कि क्लोथिंग है, आर्टिकल ऑफ क्लोथिंग है, ये भी आसाम राज्य की जीआई टैग इसको प्राप्त हुआ है आसाम का। और आसाम में दो नेशनल पार्क जो है, आसाम का जो नेशनल पार्क है क्या है, दो बताइए।
Kaziranga national park, Manas national park, Orang national park, Nameri national park, Dibrugarh national park, बहुत सारे हैं, बट ये सब आपको मुँह पे याद होनी चाहिए। खैर, इस क्वेश्चन में यही पूछा गया है कि जी I tag किस किस राज्य को मिला है गमोसा के लिए। ये पूछ सकता है एग्जाम में कि गमोसा का मतलब क्या होता है, तो आप इसे ध्यान में रखेंगे। आर्टिकल ऑफ क्लोथिंग है ये, आर्टिकल ऑफ क्लोथिंग कपड़े से जुड़ा हुआ, जुड़ा से कुछ रिलेटेड है ये। Who has received Rabindranath Tagore Literacy Prize 2021-2022? Rabindranath Tagore Literacy Prize से किसे सम्मानित किया गया है? तो इस साल दो लोगों को इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। वो दो लोग हैं सुदीप सेन एंड शोभना कुमार। तो दो लोग हैं, इसे आपको ध्यान में रखना है, सुदीप सेन एंड शोभना कुमार, जिन्हें रविंद्रनाथ टैगोर लिटरेसी प्राइज़ इस बार दिया गया है। Who has won the Best Director Award at New York Film Critic Circle Award? New York Film Critic Circle Award किस किसे दिया गया है बेस्ट डायरेक्टर के श्रेणी में? तो ये दिया गया है एस एस राजामौली को। एस एस राजामौली को बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड दिया गया है New York Film Critic Circle Award में। Which state has launched Friends of Library scheme to promote reading? सवाल पूछ रहा है कि कौन सा भारत का राज्य है जिसने फ्रेंड्स ऑफ लाइब्रेरी स्कीम को लॉन्च किया है ताकि लोग वहाँ आके बैठ के पढ़ सकें। तो ये है तमिलनाडु की सरकार ने इसे लॉन्च किया है, friends of library scheme Tamil Nadu. ये इसलिए दिया गया है ताकि वहाँ के लोग, जो लोकल लोग हैं, वो आके किताबें पढ़ सकें। किताब, क्योंकि किताब, क्योंकि हम लोग कहते हैं कि किताब हमारे बेस्ट फ्रेंड होते हैं और हमेशा हमें किताब पढ़ना चाहिए क्योंकि हमें उससे नॉलेज मिलता रहता है। तो वहाँ की जो गवर्नमेंट है, इन्होंने एक अच्छा इनिशिएटिव लिया है ताकि वहाँ के जो लोकल लोग हैं वो आराम से आके बैठ के किताबें पढ़ सकें। Who has been appointed as the chairman of B twenty, the Business twenty India?
बी ट्वेंटी के चेयरमैन किसे अपॉइंट किए गए हैं? तो ये है हमारे श्री रतन टाटा को। और द बिजनेस ट्वेंटी इंडिया, ये अभी न्यूज़ में काफ़ी था, तो आप इसे ध्यान में रखेंगे कि हमारे श्री रतन टाटा जी को बी ट्वेंटी के चेयरमैन नियुक्त किए गए हैं। और टाटा सन के जो चेयरमैन हैं उनका नाम है N Chandrashekhar. N Chandrashekhar. Who is the author of the book The Indian Navy at 75? The Indian Navy at 75 के बुक के ऑथर कौन है? तो इनका नाम है रंजीत राय एंड अरित्रा बनर्जी। अरित्रा बनर्जी। ये इंपॉर्टेंट किताब है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा चांसेस एग्ज़ाम में पूछने के। अभी हमारा देश अभी पचहत्तरवीं वर्षगांठ मना रहा है, तो उसी के संदर्भ में ये किताब बना है। भारत हमारे भारतीय नेवी के इम्पोर्टेंट इवेंट्स इस किताब में शायद दिए गए हैं, तो आप इसे ज़रूर पढ़ें एक बार। हालांकि इसके जो ऑथर है उनका नाम रंजीत राय है, अरित्रा बनर्जी है, अरित्रा बनर्जी। पर मेरा ये सर, सजेशन है कि आप इसे एक बार ज़रूर पढ़ें। The book Fit at Any Age, a Practitioner's Guide is written by whom? इस बुक का क्या नाम है? अ, इस बुक के ऑथर का क्या नाम है? अ, इस बुक का नाम है Fit at Any Age Practitioner's Guide. इसके ऑथर का नाम पूछ रहे हैं, तो इसके ऑथर जो है उनका नाम है air marshal P V Iyer. Fit at Any Age a Practitioner's Guide, इसके ऑथर है air marshal P V Iyer. तो इम्पोर्टेंट हो जाता है ये भी। Who is the author of the book The Light We Carry? इस बुक के ऑथर का क्या नाम है? तो इस बुक के ऑथर का नाम है Michael Obama. Michael Obama, The Light We Carry. Who is the author of the book Miracle of Face Yoga? Miracle of Face Yoga किसने लिखा है? तो ये है हमारी मानसी गुलाटी। इन्होंने, ये है इसके राइटर, इन्होंने इस किताब पुस्तक को लिखा है Miracle of Face Yoga, Mansi Gulati.
Who is the author of the book Freedom at Midnight? Freedom at Midnight के लेखक कौन है? तो उनका नाम है डोमिनिक लैपियर। डोमिनिक लैपियर। ये फैक्चुअल क्वेश्चन है जो एग्जाम में बहुत ज़्यादा चांसेस है पूछने के, तो आप इसे ध्यान में ज़रूर रखिएगा। Freedom at Midnight, Dominique Lapierre. The Prime Minister of India Narendra Modi has inaugurated a new airport in the Indian state of Goa. What is the name of the newly developed airport? अभी हाल में ही आ, हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने एक एयरपोर्ट इनॉग्रेट किया है गोवा में। तो ये सवाल पूछ रहा है कि उस एयरपोर्ट का नाम क्या है, तो उस एयरपोर्ट का नाम है मनोहर पर्रिकर। मनोहर पर्रिकर। और गोवा की बात कर रहे हैं तो वहाँ के जो चीफ मिनिस्टर है उनका नाम है प्रमोद सावंत, और जो गवर्नर है वो है मनोहर पर्रिकर। तो ये उन्हीं के नाम पर रखा गया है। Who is the author of the Chipko Movement, A People's History? The Chipko Movement, A People's History के लेखक कौन है? तो ये है शेखर पाठक। शेखर पाठक। और, और इस किताब को Kamala Devi Chattopadhyay New India Foundation Booker Prize भी आ, हासिल हुआ है इस साल, इसलिए ये किताब काफ़ी न्यूज में रहा है। चिपको मूवमेंट की बात कर रहे हैं तो उनके जो फाउंडर है उनका नाम है सुंदरलाल बहुगुणा। ये किताब काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि अभी हाल में ही इस किताब को Kamala Devi Chattopadhyay New India Foundation book का प्राइज, बुक प्राइज़ हासिल है, तो बहुत ज़्यादा चांसेस है आपके एग्ज़ाम में ये इस क्वेश्चन आने का। तो आप इससे हमेशा इस, इस, इस क्वेश्चन को एकदम बहुत अच्छे से समझ लें कि the Chipko Movement a People's History के जो लेखक हैं उनका नाम शेखर पाठक है। Shekhar Pathak. According to Arton Capital's Passport Index, India's rank stood at what? Arton Capital Passport Index 2022 के मुताबिक भारत किस रैंक पर लाई करता है? तो भारत का रैंक है एट्टी सेवेंथ। और पहले की बात करें तो यूएई फर्स्ट रैंक पर आता है, यूनाइटेड अरब अमीरात इसका रैंक फर्स्ट है, और जो लास्ट है वो है अफगानिस्तान। अर्थन कैपिटल पासपोर्ट इंडेक्स के मुताबिक भारत सतासी रैंक पर है और फर्स्ट रैंक है यूएई का, और जो अंतिम में आता है वो है अफगानिस्तान। मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, आप इसे थोड़ा सा ध्यान से समझिए क्योंकि इंडेक्स से रिलेटेड क्वेश्चंस बहुत आते हैं एग्ज़ाम में, इंडेक्स से, गवर्नमेंट स्कीम से, तो इसे ध्यान में रखिए। Which Indian state will receive Parivar Pehchan Patra Yojana scheme framed by central government to issue to ensure availability of facilities to the poor people? कह रहा है कि कौन सा भारत का राज्य है जो परिवार पहचान पत्र योजना स्कीम स्कीम को चलाएगा, जिसको केंद्रीय सरकार ने फ्रेम किया है, ये जानने के लिए, ये इंश्योर करने के लिए कि जो भी फैसिलिटीज़ केंद्र सरकार की है वो गरीबों को मिल रही भी है या नहीं। तो ये स्कीम उन्होंने उन्हीं लोग के लिए है। तो ये कौन सा राज्य है? तो ये है जम्मू कश्मीर। ये सर सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम है जो भी है, तो ये जम्मू कश्मीर में चलाई जा रही है गरीबों के लिए कि उन्हें जो भी उनका जो भी उनको फैसिलिटीज़ दी जा सकती है गवर्नमेंट की तरफ से, जो भी इनिशिएटिव रन कर रहे हैं वो उन्हें प्रॉपर मिल सके। Which Indian state has launch Har Ghar Ganga Jal project to provide Ganga Ganga water to every household? सवाल पूछ रहा है कि कौन सा भारत का राज्य है जो हर घर गंगा जल प्रोजेक्ट को लॉन्च किया है, जो कि इंश्योर करता है कि हर घर को गंगा जल मिल सके। तो ये है राजगीर जिला जो कि बिहार में आता है, तो ये वहाँ का इनिशिएटिव है। और अगर राजगीर की बात करें तो पंत वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वो राजगीर में ही स्थित है। बिहार की बात करें तो यहाँ के जो चीफ मिनिस्टर है उनका नाम है नीतीश कुमार, और यहाँ के जो गवर्नर है उनका नाम है फागू चौहान। हर घर गंगा जल, राजगीर डिस्ट्रिक्ट, बिहार, इसे ध्यान में रखिए।
Indian weightlifter Mirabai Chanu won medal in world weightlifting championship 2020। ये सवाल पूछ रहा है कि जो हमारी इंडियन वेट लिफ्टर है मीराबाई चानू, उन्हें कौन सा medal world weight lifting championship में हासिल हुआ है? तो ये मिला है सिल्वर मेडल, सिल्वर मेडल। और टोटल जो मेडल जो मिला है सभी को, मतलब जो मेडल मिला है total max maximum number of medals, वो मिला है चाइना को 12 मेडल्स। और जो भारत को सिर्फ एक ही मेडल प्राप्त हुआ है वो भी मीराबाई चानू की वजह से, और वो सिल्वर मेडल है। तो ये आप ध्यान में रखिए। Digi Yatra is an initiative of which ministry? Digi Yatra, अ, जो इनिशिएटिव ली गई है ये किस मिनिस्ट्री के अंडर आती है? तो ये आती है ministry of civil aviation, civil aviation. और हमारे civil minister, civil aviation minister कौन है? ज्योति, ज्योतिरादित्य सिंधिया। तो ये आप ध्यान में रखिए, डीजी यात्रा ये सिविल एविएशन के का फ्लैगशिप प्रोग्राम है। On which day we celebrate good governance day? सुशासन दिवस हम किस दिन मनाते हैं? तो ये हम मनाते हैं 25 दिसंबर को, गुड गवर्नेंस डे 25 दिसंबर। और इस दिन क्या होता है? इस दिन अटल बिहारी, हमारे, अ, फॉर्मर, अ, अटल बिहारी वाजपेयी जी का बर्थ एनिवर्सरी है 25 दिसंबर को। तो उन्हीं के, अ, जन्म दिवस पर हम इसे गुड गवर्नेंस डे को सेलिब्रेट करते हैं 25 दिसंबर को। तो ये याद में रखिए। Atal Bihari Vajpayee grand memorial is going to build at which Indian state union territory? Atal Bihari Vajpayee का जो, अ, के ग्रैंड मेमोरियल को बिल्ट होना है तो ये कहाँ होना है? तो ये होगा ग्वालियर डिस्ट्रिक्ट में, जो कि उत्तर प्रदेश का, अ, ज़िला है ये, ग्वालियर डिस्ट्रिक्ट ऑफ यूपी। तो एक बार आप इसे ध्यान से रखिए, अटल बिहारी वाजपेयी ग्रैंड मेमोरियल ये ग्वालियर में होने जा रहा है। और अगर हम सी एम, अ, यूपी की बात करें तो जो वहाँ के जो चीफ मिनिस्टर है उनका नाम रो-, योगी आदित्यनाथ है, और जो गवर्नर है वो है आनंदीबेन पटेल।
Recently, which country has topped at risk for mass killing 2020 to 2023, according to the report published by the US think tank Early Warning Project? US think tank Early Warning Project के हिसाब के रिपोर्ट के मुताबिक आ, कौन सा ऐसा देश है जो कि नंबर वन बन चुका है risk for mass killing report में? इसका मतलब ये होता है कि ये रिपोर्ट के मुताबिक एक आ, कौन सा ऐसा देश है जो मास किलिंग में टॉप नंबर पे पहुँच चुका है रिस्क फॉर मास किलिंग में? तो ये है पाकिस्तान। पाकिस्तान नंबर वन पर पहुँच चुका है। और अगर हम अपने देश की बात करें भारत की, तो इंडिया का जो रैंक है वो एट्थ पोजीशन है इस रिपोर्ट के मुताबिक। तो ये थोड़ा एक चिंता का विषय है, थोड़ा सोचने वाली बात है। खैर, टॉप में जो है वो हमारा पड़ोसी देश देश ही है पाकिस्तान, जो हमारा एनिमी देश भी हम कभी-कभी इसे कहते हैं, कभी-कभी क्या कहते ही हैं। Anyways, Tamil Nadu chief minister M K Stalin inaugurated statue of Mahakavi Subramaniam Bharatiyar in which Indian city? Tamil Nadu के जो चीफ चीफ मिनिस्टर है एम के स्टालिन, उन्होंने महाकवि सुब्रमण्यम भारतियार के स्टैचू को इनॉग्रेट किया है। तो ये कहाँ किया है? तो ये किया है Varanasi district of UP, Uttar Pradesh के बनारस ज़िले में इनका स्टैचू को इनॉग्रेट किया गया है। और ये किनके द्वारा हुआ है? ये तमिलनाडु के जो चीफ मिनिस्टर एम के स्टालिन उनके द्वारा किया गया है महाकवि सुब्रमण्यम भारतियार का भारतियार के स्टैचू का inauguration. India India has joined hand with which other country on forest forest biodiversity conservation? Forest biodiversity conservation में भारत ने किस दूसरे देश के साथ हाथ मिलाया है? तो ये देश है फ्रांस। फ्रांस के साथ हमने हाथ मिलाया है फॉरेस्ट बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन में। और किस प्रोग्राम के लिए किया गया है? ये काजीरंगा नेशनल पार्क है आसाम में, आ, इसका फ्लैगशिप प्रोजेक्ट है ये। और मानस नेशनल पार्क भी आसाम में ही है।
Recently which Indian state has become the first to be declared paperless? Bharat का पहला ऐसा कौन सा राज्य बन गया है जो जिस जो कम्प्लीटली डिक्लेयर किया गया है पेपरलेस? तो ये सहरसा डिस्ट्रिक्ट है बिहार में, ये उसको पेपरलेस डिस्ट्रिक्ट डिक्लेयर कर दिया गया है। बिहार की बात करें तो वहाँ के जो चीफ मिनिस्टर है वो नीतीश कुमार है, यहाँ के जो गवर्नर है वो फागू चौहान है। Kirti Parikh committee which was related to related to which field which was recently in news? Kirti Parikh committee अभी हाल में ही न्यूज़ में था ये, ये किस फील्ड से रिलेटेड है? ये है गैस प्राइसिंग फार्मूला से रिलेटेड। क्या है इसमें? इसमें है कि जो मार्केट, जो 2027 की शुरुआत से जो गैस सिलेंडर का जो प्राइस होगा वो मार्केट डिटरमाइंड होगा और गवर्नमेंट उसको फिक्स नहीं करेगी। ये फार्मूला है और किरीट पारेख कमेटी के द्वारा इसे रिकमेंड किया गया है। तो ये आप ध्यान में रखेंगे किरीट पारेख कमेटी के नेतृत्व में जो फार्मूला है ये गैस प्राइसिंग फार्मूला, इसको इनिशिएट किया गया है। Which Indian state has become the first in India in the Northeast to implement mental health and social care policy? Bharat का ऐसा कौन सा राज्य बन गया है पूरे भारत नॉर्थ ईस्ट में जो mental health and social care policy को इम्प्लीमेंट करेगा? तो ये राज्य है मेघालय। मेघालय बना है ये। और मेघालय की बात करें तो यहाँ के जो चीफ मिनिस्टर है उनका नाम है कॉनराड संगमा और गवर्नर है मेघालय की बी डी मिश्रा। ये पूरे नॉर्थ ईस्ट का पहला राज्य बना है जो कि mental health and social care policy को इम्प्लीमेंट करेगा। Nagpur Mumbai super communication expressway is being funded by which other country for establishing intelligent transport system? सवाल पूछ रहा है कि Nagpur Mumbai super communication expressway जो है इसे कौन सा देश फंड लोन दे रहा है ताकि यहाँ पर इंटेलिजेंट ट्रांसपोर्ट सिस्टम को इस्टेब्लिश किया जाए। तो ये देश है साउथ कोरिया। साउथ कोरिया। और साउथ कोरिया की बात करें तो वहाँ की जो कैपिटल है वो है सियोल और प्राइम मिनिस्टर साउथ कोरिया के जो हैं वो है हक डमसू और साउथ कोरिया की जो करेंसी है वो है वॉन।
Equilibrium Lunar Earth point six U spacecraft is a initiative of which country? E Q U U L E U S, Equilibrium Lunar Earth point six U spacecraft किस देश की इनिशिएटिव है ये? ये है जाक्सा की। जाक्सा क्या है? जाक्सा है जापान एरोस्पेस एक्सप्लोरेशन एजेंसी, ये उसकी इनिशिएटिव है, इसका फ्लैगशिप प्रोग्राम है। तो जापान की बात करें, वहाँ का जो करेंसी है वो येन है और कैपिटल है Tokyo. What is India's rank in Global Minority Index 2022 which was published by Centre of Policy Analysis? तो सवाल पूछा जा रहा है कि ग्लोबल माइनॉरिटी इंडेक्स 2022 के मुताबिक भारत का क्या रैंक है माइनॉरिटी ग्लोबल माइनॉरिटी इंडेक्स में, सेंटर फॉर पॉलिसी एनालिसिस के रिपोर्ट के मुताबिक। तो हम पहले में आते हैं, हमारे में ग्लोबल माइनॉरिटी इंडेक्स जो है वो फर्स्ट में हम आते हैं। और इसको ये सेंटर फॉर पॉलिसी एनालिसिस की जो हेडक्वार्टर है वो पटना में है। पटना बिहार की राजधानी है। Recently India's biggest yoga centre has been built in which Indian state? अभी हाल में ही भारत का सबसे बड़ा योगा सेंटर को बिल्ड किया गया, किस राज्य में बिल्ड किया गया? तो ये बिल्ड किया गया उधमपुर डिस्ट्रिक्ट, जो कि जम्मू कश्मीर में आता है। Udhampur biggest yoga centre Udhampur. Who has become the brand ambassador of Khadi and Handcraft for state of Bihar? Khadi and handcraft की ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है बिहार के राज्य में? तो ये है मैथिली ठाकुर को। मैथिली ठाकुर को उस्ताद बिस्मिल्लाह खान का युवा पुरस्कार भी के लिए भी सिलेक्ट किया गया था अभी हाल में। Divya Kala Mela 2022 was organised by which ministry? Divya Kala Mela किस मिनिस्ट्री द्वारा ऑर्गेनाइज की जा गई है? तो ये है ministry of social justice and empowerment. और ये कहाँ किया गया? ये नई दिल्ली में किया गया। दिव्य कला मेला नई दिल्ली में किया गया ये। India has gifted Dornier 228 aircraft to which of the neighbouring country? Bharat ने डॉर्नियर 228 एयरक्राफ्ट को हमारे किस पड़ोसी देश को सौंपा है? तो ये है श्रीलंका। श्रीलंका को हमने डॉर्नियर 228 एयरक्राफ्ट भेंट की है। प्राइम मिनिस्टर जो है श्रीलंका के, उनका नाम है दिनेश गुनावर्धना, और वहाँ के जो प्रेसिडेंट है वो है रानिल विक्रमसिंघे।
Who has won the UNESCO Peace Prize recently? UNESCO Peace Prize किसे मिला है? ये मिला है एंजेला मार्केल को। UNESCO Peace Prize, Angela Merkel. What is the name of the recently launched software for registering names in ration card? Ration card में, अ, नाम रजिस्टर्ड करने के लिए कौन से सॉफ्टवेयर को, अ, रिसेंटली लॉन्च किया गया है? तो ये है राशन मित्र। बहुत सारे कंफ्यूजिंग नाम आएंगे एग्जाम में, लेकिन आपको ध्यान में रखना है कि उस सॉफ्टवेयर का नाम पूछ रहा है जिस, अ, जिसे लॉन्च किया गया है राशन कार्ड में रजिस्टर करने के लिए, अपना नाम रजिस्टर करने के लिए। तो ये है ration Mitra. Who has become the new prime minister of Papua New Guinea? Papua New Guinea के न्यू, नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो ये है जेम्स मिरापे, जेम्स मिरापे। और पपुआ न्यू गिनी की जो करेंसी है वो है कीना, और पपुआ न्यू गिनी की कैपिटल है वो है Port Moresby, Port Moresby. Amrita Hospital which is the largest, largest private hospital of India built in which Indian state? Amrita Hospital जो कि सबसे बड़ा प्राइवेट हॉस्पिटल बन गया है भारत का, इसे कहाँ बिल्ड किया गया है? ये हरियाणा डिस्ट्रिक्ट में है। और इनकी इसके इस, अ, हॉस्पिटल के इनॉग्रेशन में हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी भी आए थे इसको इनॉग्रेट करने के लिए। इसे इनॉग्रेट प्राइम मिनिस्टर ही नहीं, ने ही किया है। और हरियाणा की बात करें तो वहाँ के जो चीफ मिनिस्टर है मनोहर लाल खट्टर और गवर्नर है बंदूरा, Bandaru Dattatreya. Jeevika, an initiative taken by state government to manufacture bangles out of seized liquor bottle. This program will be initiated by which state government? सवाल कर रहा है कि जीविका जो कि एक इनिशिएटिव लिया गया है, अ, राज्य सरकार द्वारा, अ, जो कि, अ, बंद, अ, बैन किया हुआ है लिकर बॉटल्स को, तो ये किस राज्य ने किया है? ये बिहार के राज्य ने, अ, बिहार राज्य की सरकार ने ऐसा कदम उठाया है। इन्होंने कहा है कि जो भी, अ, सीज लिकर बॉटल है उसको मतलब, अ, तोड़ के फोड़ के उससे फिर बैंगल्स को, अ, मैन्युफैक्चर किया जाएगा, क्योंकि पूरे बिहार में, अ, लिकर बंद है, बैन किया हुआ है। बिहार की बात करें तो यहाँ के जो सी, सी एम है वो नीतीश कुमार और यहाँ के जो गवर्नर है वो Phagu Chauhan. Queen Elizabeth second Women of the Year Award 2022 has been given to which renowned personality? Queen Elizabeth second Women of the Year Award 2022 का खिताब किसे दिया गया है? तो ये दिया गया है सुएला ब्रेवरमैन को, सुएला ब्रेवरमैन, तो उन्हें ये पुरस्कार दिया गया हुआ है। और ये क्या है? ये, अ, वहाँ ministry of ministry of home में, मिनिस्ट्री ऑफ होम ब्रिटेन में मिनिस्ट्री ऑफ होम मिनिस्टर है वहाँ पर। She has become the new home minister in Britain. Recently, cities COP19 has approved the approval to make changes in stage, uh, status of which animal from Appendix 1 to Appendix 2. Uh, CITES COP19 के अप्रूवल के मुताबिक uh, किस एनिमल को अपेंडिक्स 1 से अपेंडिक्स 2 में uh, भेजा भेजने के लिए जो प्रपोजल दिया गया था वो अप्रूव कर लिया गया है। तो ये है सदर्न वाइट राइनो। तो ये आप ध्यान में रखेंगे कि सदर्न वाइट राइनो को अपेंडिक्स 1 से अपेंडिक्स 2 में जाने की मंजूरी मिल गई है। साइट्स कॉप 19 की प्रपोजल ने साइट्स कॉप 19 ने प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लिया है। Seventh edition of Global Technology Summit 2022 which held in which of the Indian cities? Global Technology Summit 2022 के सातवें एडिशन को कहाँ हेल्ड किया गया था? तो ये हुआ था नई दिल्ली में। और इसका थीम क्या था? इसका थीम था geo geopolitics of technology. Geopolitics of technology. Who has become the new MD CEO of Bombay Stock Exchange appointed by SEBI? Bombay MD Bombay Stock Exchange के नए एमडी और सीईओ किसे बनाया गया है? वो है, नाम है उनका सुंदरमन रामामूर्ति। और सेबी का हेडक्वार्टर कहाँ है? सेबी का हेडक्वार्टर है मुंबई में। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज 1875 से कार्यरत है। World's first intranasal vaccine has received approval for emergency use in India by Central Drug Standard Control Organization, developed by which Indian pharma company? सवाल कर रहा है कि पहला, दुनिया का पहला फर्स्ट इंट्रानेसल वैक्सीन को मंजूरी दी दे दी गई है Central Drug Standard Control Organisation द्वारा कि वो इमरजेंसी के वक्त उसे यूज़ कर सके। तो ये इंट्रानेसल वैक्सीन किस कंपनी, किस फार्मा कंपनी द्वारा बनाई गई है? तो ये है भारत बायोटेक। और भारत बायोटेक के जो एम डी सी है उनका नाम है डॉक्टर कृष्णा एला। तो ये आप ध्यान में रखेंगे। Carbon capture utilization and storage policy framework and its deployment mechanism in India report has been published by which ministry?
तो इस रिपोर्ट को नीति आयोग पब्लिश करता है। तो क्या है इसमें? इस carbon capture utilisation and storage policy framework and its deployment mechanism in India के क्या इस, इसका कंक्लूजन क्या है? तो इसमें ये है, इसी को, इस रिपोर्ट के अनुसार ये होता है कि ये 2050 तक 10 मिलियन जॉब्स को, फुल टाइम जॉब्स को जनरेट करेंगे। इस रिपोर्ट का कंक्लूजन आता है यही है कि इस कार्बन कैप्चर यूटिलाइजेशन के थ्रू 10 मिलियन जॉब्स को 2050 तक जनरेट करेंगे। Where is India's first dark sky sanctuary located? तो ये हमारे लद्दाख में है, लद्दाख में है first dark sky reserve sanctuary. Who has won the Sahitya Akademi Award 2022 in English language? अंग्रेजी भाषा में साहित्य अकेडमी अवार्ड किसे मिला है? तो ये मिला है अरु-, अनुराधा रॉय को। और नॉवेल क्या था, इस नॉवेल के लिए नहीं मिला है? इस नॉ-, नॉवेल था all the lives we need never lived, all the lives we never lived, इसके लिए इन्हें साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला है इंग्लिश भाषा में, इंग्लिश लैंग्वेज में। Who has become the Times Magazine Person of the Year 2022 award? Time Magazine Person of the Year किसे नियुक्त किया, किसे, का, का खिताब किसे दिया गया है? तो ये दिया गया है, अ, यूक्रेन के प्रेसिडेंट वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की को। वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की को Time Magazine Person of the Year का अवार्ड दिया गया है। यूक्रेन की कैपिटल है कीव और वहाँ की करेंसी है हायरनवी। Which country has topped in FIFA World Cup ranking 2022? कौन सा ऐसा देश है जो फीफा वर्ल्ड कप रैंकिंग 2020 में, अ, टॉप किया है? तो ये, ये कंट्री है फीफा, ब्राज़ील। ब्राज़ील। और भारत का क्या रैंक था? भारत का रैंक था इसमें 106 फीफा वर्ल्ड कप रैंकिंग में। और ब्राज़ील की बात कर रहे हैं तो वहाँ की जो कैपिटल है वो ब्राज़ीलिया और वहाँ का जो करेंसी है वो real. Seventh edition of joint military exercise Sangam conducted between India and which other country? सातवां edition joint military exercise Sangam conduct किया गया अभी अभी, तो ये किस दो देश के बीच में हुआ गया? ये किया गया है भारत और अमेरिका के बीच में। और अमेरिका की बात करें तो छियासी प्रेसिडेंट जो है वहाँ के वो, वो है जो बाइडेन, और जो वाइस प्रेसिडेंट है अमेरिका की उनका नाम है कमला हैरिस। ये इंडिया की है Kamala Harris. Who has recently received prestigious Atal Samman Award in the year 2022? Atal Samman Award से किसे, अ, का खिताब किसे दिया गया? तो ये है प्रभु चंद्र मिश्रा। क्यों दिया गया है? क्योंकि इन्होंने साइंस एंड रिसर्च में बहुत ही ज़्यादा एक्सेल किया है, बहुत ही अच-, अ, अ, achieving excellence in the field of science and research. तो अटल सम्मान अवार्ड से प्रभु चंद्रा मिश्रा को नवाजा गया है।
First Gauri Amma award has given to which of the renowned personality? पहला गौरी अम्मा अवार्ड किसे दिया गया है? तो ये दिया गया डॉक्टर अलीडा गुएवरा को। Doctor Aleida Guevara, first Gauri Amma award. Win Future Special Prize 2022 has awarded to which of the Indian scientist? Win Future Special Prize 2022 किस भारतीय साइंटिस्ट को दिया गया है? तो उनका नाम है थल्लापिल प्रदीप। थल्लापिल प्रदीप को विन फ्यूचर स्पेशल प्राइज 2020 का खिताब मिला है। ये भारतीय साइंटिस्ट हैं। Who, who is the Indian cyclist clinched 30th Eklavya Puraskar recently? कौन सी, अ, भारतीय महि-, अ, महिला है, साइकिलिस्ट है, जिसको थर्टीएथ एकलव्य पुरस्कार अभी हासिल हुआ है? तो वो है स्वास्ति सिंह। स्वास्ति सिंह को एकलव्य पुरस्कार, अ, अवार्ड मिला है। Who is the author of the book Brave Heart of Bhagat, Vignettes from Indian History? Brave of, uh, Brave Heart of Bhagat Vignettes for Indian History के कित-, अ, लेखक कौन है? तो ये है Vikram Sampath. Vikram Sampath. Super Infinite, the Transformation of the John Donne, which has won the prestigious UK Non-Fiction Book Prize, has been authored by whom? ये सवाल कर रहा है कि Super Infinite, the Transformation of John Donne, जिसको, अ, UK non fiction book prize अभी, अभी भी इसे हासिल हुआ है, इसे किस, किस, किसने इसे लिखा है, इसके लेखक कौन है? तो इसके लेखक है Katherine Rundell. Katherine Rundell, Super Infinite लिखा गया है कैथरीन रंडेल के तरफ से। Merriam Webster word of the year 2022, 2022 का Merriam Webster word of the year कौन रहा है? तो ये रहा है गैस लाइटिंग। गैस लाइटिंग, ये आपको ध्यान में रखना है। ये वर्ड ऑफ द ईयर भी बहुत बार क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो आपको इस चीज़ का ध्यान में रखना है। Merriam Webster word of the year gas lighting. और फिर ये हमारा इस सेट का लास्ट क्वेश्चन है 200। Uh, which Asian country has become the first to use hydrogen fuel to run its locomotive? भा-, अ, एशिया का पहला कौन सा ऐसा देश बन गया है जो हाइड्रोजन फ्यूल को अब यूज़ कर रहा है अपने ट्रेन को चलाने के लिए, अपनी रेलगाड़ी को चलाने के लिए? तो ये है चाइना। चाइना यूज़ करना शुरू कर दिया है। चाइना की जो कैपिटल वो बीजिंग, वहाँ की जो करेंसी है वो युआन रेनमिनबी, और चाइना के जो प्रेसिडेंट है वो जिनपिंग है। तो ये रहा पार्ट 1 का आपका बेस्ट 200 क्वेश्चंस का सीरीज़।
और आपको अब सेकेंड पार्ट में हम मिलते हैं। तो उम्मीद है आपको ये अच्छा लगा होगा, ये सेट काफ़ी पसंद आया होगा। इस सेट में आपके बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चंस जो एग्ज़ाम रिलेटेड है वो देखे गए हैं। और ये जो हमारा वन थाउजेंड क्वेश्चंस का जो सीरीज़ है ये यूँ ही चलता रहेगा। ये पार्ट वन था जिसमें टू हंड्रेड क्वेश्चंस हम लोगों ने अभी कवर किया। पार्ट टू इसके बाद जस्ट ट्वेंटी फोर आवर के बाद पार्ट टू आ जाएगा, जिसमें कि हम लोग टू हंड्रेड से फोर हंड्रेड जो बेस्ट से बेस्ट क्वेश्चन जो होगा वो हम उसमें देखेंगे और उससे फिर हम लोग देखेंगे, आगे बढ़ेंगे, समझेंगे, सॉल्व करेंगे। तो ये था आपका पार्ट। अब मिलते हैं हम लोग इसके नेक्स्ट पार्ट में। और अगर आपने वीडियो को शेयर सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जो भी वीडियो हम अभी अपलोड करने वाले हैं वो आपको जल्द से जल्द मिल जाए। Thank you so much. Keep watching Abbs Study Eye Current Affairs. Thank you.